जय हिंद ऑल ऑफ यू, जय हिंद। चलिए भैया आइएगा सभी लोग फटाफट फटाफट से लाइव आइएगा सभी लोग जल्दी से। एंड यस, आज हम लोगों का एयरफोर्स एक्स ग्रुप के लिए लास्ट पंद्रह दिन में पहला मैराथन सेशन आज लग रहा है ट्रिग्नोमेट्री। ट्रिग्नोमेट्री के मैं यहाँ पे आपके साथ सारे कंसेप्ट्स कवर करूंगी और साथ में मेरी कोशिश रहेगी कम से कम सौ क्वेश्चन तो हम कवर करें ही, कम से कम सौ क्वेश्चन। सो आप लोगों तक मेरी इस आवाज़ क्लियरली आ रही है? एक बार बस मुझे ये बताइए आप लोगों तक मेरी आवाज़ क्लियरली आ पा रही है या नहीं? जल्दी से पूरे जोश में जय हिंद आपको लिखना है, जय हिंद जय हिंद। तो चलिए भाई one by one concept start करते हैं, समय को बिना बर्बाद करे। पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, सो वहां पर आप लोग पीडीएफ ले लीजिएगा।
ट्रिग्नोमेट्रिकल।
और हमारा टारगेट होगा आज कि अगर एग्जाम में आपके इस चैप्टर से सपोज करिए दो क्वेश्चन आ रहे हैं तो वो क्वेश्चन भी ना छुटके जाएं। मैराथन हम इसे कह रहे हैं, मिनिमम मान के चलना तीन घंटे तो क्लास चलेगी ही चलेगी। कंसेप्ट्स और क्वेश्चन सारा छोटे से छोटा भी है ना, तो पहली क्लास है मेरी, छोटे से छोटा भी है, मैंने कोशिश करी है कवर करूं, ठीक है। तो स्टार्ट किया जाए।
मैम इसका नाम क्या है?
इसका नाम क्या है? इसका नाम है, अच्छा सर इसलिए कह रहे हैं लिखा नहीं है मैंने यहाँ पे, this is trigonometry Tandav, trigonometry Tandav. So trigonometry पूरी आज हमें निपटानी है, ठीक है। तो चलिए भाई स्टार्ट करते हैं। अब हम लोग जरा यहाँ पे देखते चलिएगा, एक मिनट, एक मिनट के लिए रुक जाइए। सबसे पहले हमने आपके साथ यहाँ पे लिखा है मेजरमेंट ऑफ एंगल्स। क्या लिखा है यहाँ पे? पूरा सब कुछ रिवाइज हो जाएगा कि ट्रिग्नोमेट्री जब पढ़ी जाती है तो उसके अंदर सबसे पहले आपके पास आते हैं एंगल यानी कि कोण। जो हमारे कोण होते हैं हमारे ट्रिग्नोमेट्री के अंदर तीन सिस्टम होते हैं। सबसे पहला सेक्साजेसिमल सिस्टम जिसमें कोणों को डिग्री में नापते हो। फिर आता है सर्कुलर सिस्टम, वृत्तीय सिस्टम जिसमें कोणों को आप लोग रेडियन में नापते हो। तीसरा आता है सेंटेसिमल सिस्टम जिसमें कोणों को आप ग्रेड में नापते हो। आपके यहाँ पर डिग्री और रेडियन में क्वेश्चन पूछा जाता है, ग्रेड में कोई भी क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है, ठीक है बच्चे बात। तो इसी में और आगे की तरफ अगर बढ़ते हैं, क्योंकि आपको सारे कंसेप्ट रिवाइज कराने हैं। सबसे पहले आ रहा है सेक्साजेसिमल सिस्टम, जहां पर आप कोणों को डिग्री में नापते हो। यहां पर किया क्या जाता है, जो आपका एक राइट एंगल होता है, एक समकोण होता है, उसको बराबर माना जाता है नब्बे डिग्री के। कितने के बराबर माना जाता है आपका? नब्बे डिग्री के।
और वहीं पर वो डिग्री आगे बढ़ जाता है 60 मिनट में, और वहीं पर वो एक मिनट आगे बढ़ता है 60 मिनट में, ठीक है। पोल भी रखेंगे, बिल्कुल निश्चिंत रहिए, पोल रखेंगे, लेकिन पहले आपके साथ पूरा कंसेप्ट तो रिकॉल कर लें एक बार। सो सेक्साजेसिमल, आप सभी लोगों ने वीडियो को लाइक जरूर करना है और साथ में शेयर करना है, दबा के मजा आने वाला है क्लास में, ठीक है। सो सेक्साजेसिमल में एक राइट एंगल समकोण 90 डिग्री में, एक डिग्री 60 मिनट में, एक मिनट 60 सेकेंड में। जिन बच्चों को पता है वो लोग अपना इसको रिवाइज भी कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पर, सर्कुलर सिस्टम। सर्कुलर सिस्टम वृत्ताकार। सर्कुलर सिस्टम वृत्ताकार में होता क्या है, अगर यहाँ ये इसका सेंटर है और हमने कहा इसकी कोई भी एक आर्क चाप ले रहे हैं, वो थीटा का कोण बना रही है और ये इसकी रेडियस त्रिज्या है, ये इसकी आर्क है, चाप है, तो आपके पास रिलेशन होता है कोण बराबर चाप बटे त्रिज्या। क्या संबंध होता है बच्चे? कोण बराबर चाप बटे त्रिज्या, ठीक है। जब चाप बटे त्रिज्या होता है, इसको ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर जो आपका रेडियन वाला रिलेशन है, यहाँ पर रेडियन, ये जो पाई लिखा है 180 डिग्री के बराबर, बेसिकली ये एक स्ट्रेट लाइन होती है। सो कितना कोण बनाती है ये 180 डिग्री है ना। सो एक रेडियन किसके बराबर है? 180 अपॉन पाई डिग्री के। किसके बराबर है एक रेडियन? 180 अपॉन 180 डिग्री अपॉन पाई। जहां पे ध्यान रखना जो पाई होता है वो 22/7 लिया जाता है। कितना लिया जाता है आपके पास पाई को? 22/7। और जब कैलकुलेशन की जाती है तो उस आधार पर एक रेडियन सत्तावन डिग्री, सत्तावन डिग्री, और आप देख सकते हैं लगभग उसके आसपास आता है, लगभग। तो पूरा याद करने की जरूरत नहीं है, लगभग याद कर लो कि एक रेडियन लगभग सत्तावन डिग्री के आसपास है। रेडियन को डिग्री में बदलना है तो 100 डिग्री अपॉन पाई से मल्टीप्लाई, और डिग्री को रेडियन में बदलना है सो पाई बटे 180 से गुणा करनी होगी, ठीक है। बिल्कुल बच्चे 15 दिन में हो जाएगा, कोशिश तो मेरी हर संभव यही है कि हाँ हो जाए आपके साथ। तो आगे बढ़ते हैं, इसी में लास्ट आपका नेक्स्ट सिस्टम जो था आपका कौन सा? सेंटेसिमल सिस्टम। सेंटेसिमल सिस्टम क्या होता है? जहां पर आपका कोणों को ग्रेड में नापा जाता है। किसमें नापा जाता है बच्चे इसको? आपका ग्रेड में, ठीक है। बेटा इस फोन की ब्राइटनेस कम है क्या?
ला मैं बढ़ा के दे।
किसमें नापते हैं बच्चे? सेंटेसिमल में। सो यहाँ पर लिखता है जो एक राइट एंगल होता है समकोण, वो किसके बराबर? 100 ग्रेड, जिसे जी लिखते हो। आगे चलकर एक ग्रेड 100 मिनट में बढ़ जाता है और एक मिनट 100 सेकंड में बढ़ जाता है। हालांकि इस पर क्वेश्चन कम देखने को मिलता है, बट फिर भी ये आपको पता होना चाहिए, पता होना चाहिए, ठीक है। हाँ बेटा, वो पीछे की तरफ देखें तो यहां पर मैं इसे करेक्ट कर देती हूँ। 16 मिनट सत्तावन डिग्री 16 मिनट 21 सेकेंड, ठीक है। मैं इधर लिख देती हूँ आपके पास इस चीज को, आप कंफ्यूज हो रहे हैं। जो एक, जो एक रेडियन है आपका, जो एक रेडियन है आपका, ऐसे लिखते हैं या इसके ऊपर सी लगाते हैं या वन लगाते हैं, ये बराबर होता है सत्तावन डिग्री 16 मिनट 21 सेकेंड। वहां वो मिस्टेक हो रहा है, इसको आप लोग मार्क कर सकते हैं, ठीक है। सो उम्मीद करते हैं आप सभी बच्चों को समझ में आए, बढ़िया झकास वाला और रिजल्ट बनना चाहिए। सो नेक्स्ट देखिएगा आगे, नेक्स्ट पर चलते हैं जब। सो नेक्स्ट हो जाता है आपके पास डिग्री में, रेडियन में, ग्रेड में क्या संबंध होता है। सो ये चीज आपको ध्यान रखनी है। क्या ध्यान रखनी है देखो जरा, डिग्री में एक राइट एंगल 90 डिग्री था तो नीचे 90, ग्रेड में एक राइट एंगल 100 ग्रेड था, और रेडियन में पाई 180 था यानी पाई बाई टू, सो टू ऊपर आ गया। ये इनके बीच का संबंध है। यहां पर लिखा है अगर रेडियन को डिग्री में बदलना है तो मल्टीप्लाई 180 बटे पाई से, और अगर डिग्री को रेडियन में बदलना है सो मल्टीप्लाई करेंगे पाई बटे 180 से। अगर यहां तक का सबको क्लियर है तो फटाफट से एक बार मुझे जोश में पूरे लिखिएगा जय हिंद। फटाफट से पूरे जोश में सभी का जय हिंद मुझे दिखना चाहिए। और अब क्वेश्चन शुरू हो रहे हैं, पोल के साथ शुरुआत करेंगे क्वेश्चंस की, ठीक है। देखिएगा पहला क्वेश्चन आपके पास स्क्रीन पर, क्या बात इसका कभी चल जाता है कभी नहीं चलता है।
नहीं चल रहा क्या?
चले भाई, पहला आपका क्वेश्चन पोल आपको दिख जाएगा, दीजिएगा आंसर इसका। पहला क्वेश्चन पोलिंग में आंसर देना है, पोल ज्यादा देर का नहीं करेंगे, 45 सेकंड का पोल करेंगे,
घड़ी खोल दो।
घड़ी नहीं खोल रहे, ऐसी दीजिए आंसर। <clears throat> मेरा फोन है उस कमरे में, बुला के दे दे।
ले आओ वो फोन
हाँ जी भाई, समय समाप्त, सभी ने आंसर दे दिया होगा। मैम 12 पाई अपॉन फाइव है, डिग्री में बदलना है, 180 डिग्री बटे 5 से करेंगे, ये कैंसिल हो जाएगा, पांच तिया पंद्रह हो जाएगा, पांच छिंग तीस, बारह की छह में इंटू करेंगे, बारह छिंग बहत्तर सात, बारह तिया छत्तीस और सात फोर्टी थ्री। सो क्या आंसर टिक करेंगे आप लोग? 432 डिग्री, यानी कि ऑप्शन कौन सा है बच्चे? ऑप्शन सी। क्या है? 432 डिग्री।
एक तो घड़ी खोल दो।
थोड़ा टाइम दो बच्चों।
देखो जरा, कोशिश यही करिए कि जो भी कंसेप्ट आपको बताएं उस पर बेस्ड क्वेश्चन आपको पूरा करवा पाएं, ठीक है। तो चलते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा, एक रेडियन लगभग कितने के बराबर होगा? एक रेडियन लगभग कितने के बराबर होगा? तो जितने भी बच्चे कह रहे हैं हमें पोल चाहिए, वो बिल्कुल दीजिएगा पोल, और आपका समय 30 सेकंड का देंगे इस क्वेश्चन के लिए, क्योंकि जस्ट अभी ये याद करवाया है मैंने। 30 सेकंड का समय जस्ट अभी याद करवाया है मैंने ये क्वेश्चन। वेरी फास्ट दीजिएगा आंसर।
पोल स्टार्ट हो गया तो लीजिए टाइम इतना। बच्चों से बोलो पोल में आंसर डालें, वो कमेंट में डालें।
बच्चे कोशिश करके ना आंसर को पोल में डालिएगा, कमेंट में कम से कम डालिए। कोशिश करके सभी लोग पोल में आंसर दीजिए। समय रोक देते हैं यहाँ पर। मैम ये तो कोई भी टफ क्वेश्चन है ही नहीं। एक आपने अभी बताया रेडियन सत्तावन डिग्री सोलह मिनट इक्कीस सेकेंड, ऑप्शन बी। जिनके में पोल नहीं आ पा रहा है परेशान होने की जरूरत नहीं है, क्वेश्चन नंबरिंग यहाँ पे चलेगी। देखना आज तुमने मैक्सिमम कितने क्वेश्चन करे। पोल नहीं आ रहा कमेंट में लिख दो, वैसे सभी के में फोन में आएगा पोल, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आइए। नेक्स्ट आपके पास है क्वेश्चन नंबर थर्ड। सात डिग्री, सात डिग्री तीस मिनट को जब रेडियन में दिखाएंगे तो बताइएगा क्या आंसर आना चाहिए। समय शुरू करते हैं आपके लिए तीस सेकंड का। जल्दी से कर दीजिए इस क्वेश्चन को, फटाफट से सारे के सारे दौड़िएगा। हम्म, बिल्कुल बढ़िया। क्वेश्चन नंबर थर्ड, सात डिग्री तीस सेकंड को जब रेडियन में दिखाएंगे तो ये क्या होगा? फटाफट, कम ऑन एवरीबॉडी। पोल कैसे ज्वाइन करें? कुछ नहीं करना, जहां आपका फोन वर्टिकल रखना सीधे, नीचे पोल आ रहा होगा उसमें एबीसीडी ऑप्शन है, इधर दिख रहा है उस पर क्लिक कर दो, कौन सा बैठेगा आपके हिसाब से, है ना जी। तो भैया तीस सेकेंड होता है आपका समय खत्म। मैम सात डिग्री है, पहले तो इसे मैं पूरे को डिग्री में बदलूंगा, तीस मिनट डिवाइडेड बाय साठ करूंगा तब ये डिग्री आएगा, यानी एक बटे दो, सो ये पंद्रह बटे दो डिग्री होगा। रेडियन में बदलना है, पंद्रह बटे दो इंटू पाई बटे एक सौ अस्सी हो जाएगा। पंद्रह से कैंसिल करूंगा, पंद्रह एकम पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस, तो पाई बाय चौबीस, यानी क्या है आंसर इसका? ऑप्शन ए। क्या आंसर है इसका? Option A. Very good. आइएगा नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा जरा।
कहता है difference between two acute angles of a right angle triangle, समकोण त्रिभुज के दो न्यून कोणों के बीच का अंतर थ्री पाई बाई टेन है, तो बताइए कि कोण क्या होंगे। समय शुरू। क्या कहता है, कोण क्या होंगे, समय शुरू, जल्दी से। सर कह रहे हैं पोल बनाने में टाइम लग रहा है, थोड़ा स्लो है भैया। अब सर को कौन समझाए, सर मजा तो असली तभी आता है जब स्पीड तैयार हो साथ साथ। सारे के सारे वीडियो को लाइक जरूर करेंगे और डेफिनेटली इस सीरीज से आपको बहुत फायदा मिलने वाला है, बहुत ज्यादा फायदा मिलेगा इस सीरीज से। सभी लोग आंसर दीजिएगा इसका एंड पोल देते रहिएगा, मैं समझा भी दूंगी तो देयर इज नो इश्यू। आपकी वोटिंग्स मुझे दिखनी चाहिए। अभी बहुत कम बच्चे हैं जो पोल कर पा रहे हैं। देखिएगा मैम, उसने ना राइट एंगल ट्रायंगल बोल रहा है, समकोण त्रिभुज। समकोण त्रिभुज अगर बोल रहा है तो जो बाकी के दो कोण बचे उनका जोड़ भी तो 90 डिग्री होगा। मैम वो उसका अंतर दे रहा है थ्री पाई बाई टेन, नब्बे को पाई बाई टू लिख सकते हैं या 90 डिग्री, आपकी मर्जी है। अंतर जो दे रहा है वो थ्री पाई बाई टेन, इसे चेंज कर लेना, कितना हो जाएगा ये मैम, चेंज करते हैं सो किससे इंटू करते हैं, अपॉन में तो टेन ही लिखा है, कितना करते हैं मैम 180 डिग्री अपॉन पाई, पाई से पाई कैंसिल हो गया, अट्ठारह तिया चौवन। तो मैम अगर इन्हें सॉल्व करें टू एक्स बराबर वन फोर्टी फोर, एक्स बराबर कितना आ जाएगा हमारे पास सेवेंटी टू, सो वाई कितना हो जाएगा 18 डिग्री, ऑप्शन ए। क्या है आंसर, ऑप्शन ए। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन देखते हैं कितने लोग कर पाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा सभी लोग। अगर कोई एक आर्क, आर्क का मतलब होता है चाप, 24 पाई सेंटीमीटर लंबा चाप है, वो सर्कल के केंद्र पर 72 डिग्री का एंगल बना रहा है, तो उस वृत्त की त्रिज्या बताइए। 24 पाई सेंटीमीटर का चाप अगर 72 डिग्री का कोण बना रहा है तो जल्दी से बताना कि उसकी त्रिज्या कितनी होगी। और आपका समय हमने यहां पर शुरू कर दिया है। बहुत बढ़िया, फटाफट से समय दे रहे हैं आप लोगों को ताकि आप लोग एक्टिवली पार्टिसिपेट करें। स्क्रीन पूरा हट चुके हैं, जो भी कंसेप्ट पढ़ाएंगे उसका क्वेश्चन तुरंत देंगे, तो आप सभी लोगों ने शेयर भी करना है। जिनके भी पास पोल नहीं आ रहा आज ध्यान रखना, कॉपी पे क्वेश्चन नंबर उसके आंसर राइट रॉन्ग लगाते चलना, ताकि लास्ट में गिन सको कि यस आज मैं कितना कर पाया और फायदा हुआ या नहीं। तो बिल्कुल मेरी तरफ से समय खत्म है, लेकिन आप पोल देते रहिएगा।
इसने कहा कि मैम जो कोण होता है ना वो चाप बटे त्रिज्या होती है। चाप आप दे रहे हो 24 पाई और रेडियस आप पूछ रहे हो, जबकि कोण आपने दिया है 72 डिग्री। इसको भी रेडियन में बदल दो, पाई बटे 180 डिग्री। पाई से पाई कट गया, 24 तिया बहत्तर होता है, तीन नीचे कट गया सात, तो रेडियस कितनी आ गई? 60 सेंटीमीटर। क्या आ गया बच्चे आंसर? 60 सेंटीमीटर। ठीक है बच्चे, चलिए 300 लोगों ने पोल दिया है, बहुत शाबाश।
तीन सौ लोगों ने दिया है।
इसी तरह से चलो यार, 100 क्वेश्चन तो करने ही है, कंसेप्ट्स भी करने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ जाते हैं। Next question, angle between the hour hand and the minute hand of a clock at half past three. जब साढ़े तीन बज रहे हैं तो जो घंटे वाली सुई है और जो मिनट वाली सुई है उनके बीच का कोण बताना है। क्या कहा? साढ़े तीन बज रहे हैं तो घंटे वाली सुई और मिनट वाली सुई के बीच का कोण बताना है। समय मैंने शुरू कर दिया है आपके पास। बिल्कुल बिल्कुल आराम आराम से ही चल रहे हैं, आराम आराम से ही चल रहे हैं, जल्दी जल्दी से।
और पोल वाकई कंपटीशन ला रहा है बच्चों में, अच्छा कर रहा है।
पोल तो कंपटीशन लाएगा ही लाएगा अपने आप में, लाएगा ही लाएगा अपने आप में पोल कंपटीशन निश्चित रूप से। और मजे की बात है, एक बार आंसर लगाने के बाद दोबारा आप उसे करेक्ट भी नहीं कर सकते। तो एक बार आंसर लगाने के बाद दोबारा आप उसे करेक्ट भी नहीं कर। अब कितने लोगों ने शॉर्ट ट्रिक से करा है और कितनों ने इसे लॉन्ग मेथड से करा है? शॉर्ट ट्रिक कितनों को पता है, एक बार कमेंट्स में लिख के बताना। शॉर्ट ट्रिक कितने लोगों को पता है? बेटा हिंदी इंग्लिश के चक्कर में अब मत पढ़ो, मैं हिंदी बोल रही हूँ, ठीक है। शॉर्ट ट्रिक कितने लोगों को पता है? अच्छा समय भी खत्म हो गया, चलो कितने लोगों को शॉर्ट ट्रिक पता है कमेंट्स में लिख के बताइएगा जरा एक बार। ओहो वेरी गुड, कई लोग कह रहे हैं मुझे पता है, लेकिन अभी तक मुझे लिख के किसी ने भी नहीं दी शॉर्ट ट्रिक क्या होती है। क्या जब भी घंटे वाली सुई और मिनट वाली सुई आती है तो उनके बीच का मैंने शॉर्ट ट्रिक बताया है, आप लोगों को पता होना चाहिए। क्या बताया था? थर्टी एक्स का मतलब घंटे, याद आया कुछ? थर्टी इंटू एक्स कितने घंटे हैं, उसमें से माइनस कर देते हैं। क्या माइनस कर देते हैं? इलेवन इंटू कितने मिनट हैं अपॉन में टू। याद आ गया बच्चे लोगों कुछ? सो घंटे मैम हाफ पास थ्री है यानी थ्री थर्टी है, सो कितना हो जाएगा? तीस गुणा तीन माइनस में ग्यारह गुणा तीस बटे दो। कैलकुलेशन कर लीजिएगा, आंसर इज 75 डिग्री। कितना आंसर है? 75 डिग्री। देख लीजिएगा जरा, बटे में दो पूरे में लीजिएगा, ठीक है, या साठ ले लीजिएगा। हाँ जी,
ये वाइट पे दिख नहीं रहा ये पॉइंट पे।
अच्छा चलो इस चीज का ध्यान रखेंगे बेटा। देखो 30 घंटे माइनस ग्यारह मिनट बटे दो सिर्फ इसमें नहीं है, पूरे में है। और अगर आप दो ही लिखना बेसिकली चाह रहे हैं, दो एक तरफ लिखना चाह रहे हैं, तो उसे चेंज करना पड़ेगा तुम्हें, ठीक है। ये देख लीजिएगा कैसे करेंगे उसे, हो जाएगा, हो जाएगा बेटा। यहाँ साठ कर लेना, साठ कर लेना, साठ, ठीक है। कुछ गलती हो गई क्या? हाँ कुछ गलती हो गई, मैंने ही गलती, गलती कर दी भाई। तीस गुणा साढ़े तीन था ये, तीन घंटे, तो ये नब्बे हो गया। इस नब्बे में आप माइनस कर रहे हैं कितना, हाफ पास, थर्टी इंटू में, थर्टी इंटू में इलेवन अपॉन में टू, सो दो पंद्रह हो गया। यहाँ पर ये कितना, हाँ इधर ये साठ आएगा ना, साठ आएगा, साठ घंटे है बेटा ये, एक सौ अस्सी होगा, माइनस वन सिक्सटी कितना आ जाएगा, इसे देखिएगा सर एक बार।
एक सौ पैंसठ एक सौ पैंसठ।
हम्म एक सौ पैंसठ ही आएगा ना, कुछ तो गड़बड़ हो रही है इसमें, कुछ तो गड़बड़ हो रही है, ठीक है। नब्बे आएगा बच्चे, ठीक है, हमने ही मिस्टेक कर दिया, थोड़ा सा हमने ही गड़बड़ कर दिया। इधर ये थर्टी, इधर ये नब्बे, और इन दोनों का जो अंतर आएगा वो कितना आएगा आपका सेवेंटी फाइव डिग्री, पिछहत्तर डिग्री, पिछहत्तर डिग्री। क्या है अंतर? पिछहत्तर डिग्री, ठीक है, पिछहत्तर डिग्री, तीस गुणा तीन नब्बे आएगा, बिल्कुल बिल्कुल बता दिया, दोबारा से बता दिया। मैडम वो सात बटे दो घंटे है बेटा, वो सात बटे दो घंटे तब होता अगर उसे पूरा चेंज करते। शॉर्ट ट्रिक लगा रहे हैं तो पूरा चेंज नहीं कराना, घंटे गुणा तीस माइनस में तीस गुणा ग्यारह बटे दो, सो ये नब्बे माइनस कितना एक सौ पैंसठ, अंतर निकाल रहे हो तो इन दोनों का अंतर तो पिछहत्तर डिग्री ही आएगा, ठीक है बच्चे। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट में कौन देगा सही जवाब। हिंदी हम बता देते हैं। इसने कहा अगर सेम लेंथ समान लंबाई के टू आर्क्स चाप हैं जो कि केंद्र पर साठ डिग्री और पिछहत्तर डिग्री के कोण बना रहे हैं, तो इनकी रेडियाई त्रिज्याओं का अनुपात बताइए कितना होगा। क्या कहा? समान लंबाई के दो चाप साठ डिग्री और पिछहत्तर डिग्री के कोण बना रहे हैं तो इनकी त्रिज्याओं का अनुपात कितना होगा। समय शुरू, समय शुरू, दीजिए आंसर। सुनील पाल मेरे से पूछ रहे हैं थर्टी और ये फॉर्मूला कैसे आया, तो बेटा उसके लिए चाहे तो नई वाली प्लेलिस्ट में चाहे पुरानी वाली प्लेलिस्ट में चले जाओ, डिटेल्ड मेथड भी समझा रखा है और लॉन्ग मेथड भी समझा रखा है, कोई सा भी तरीका लगा लो, वो तो आपकी अपनी मर्जी है। हाँ जी भाई बिल्कुल बढ़िया तरीके से चलो, बिल्कुल बिल्कुल सही जा रहे हो,
धीरे धीरे।
आप आके करा लो यार, हूं तो सही, ठीक है। हाँ जी भाई जल्दी से करिएगा। एंड एंड आपका समय खत्म। देखो जरा, अभी कहोगे मैम अभी तो फॉर्मूला पढ़ा एंगल बराबर आर्क अपॉन रेडियस, कोण बराबर चाप बटे त्रिज्या। हमसे वो त्रिज्याओं का अनुपात पूछ रहा है, सो ऐसे लिख सकते हैं मैम दो है तो R one upon R two बराबर S one upon theta one into में S two upon theta two, और यहां तो मैम दोनों की लंबाई सेम दे रखी है, सो ये कैंसिल। दूसरे वाले का कोण कितना है पिछहत्तर और पहले वाले का कोण कितना है साठ, इसे डिवाइड कर दो, पंद्रह पंजे पिछहत्तर, पंद्रह चौको साठ, सो आंसर कितना आ गया फाइव अपॉन फोर। कितना आ गया आंसर फाइव अपॉन फोर। ठीक है, इज दैट क्लियर? बिल्कुल अट्ठारह मार्क्स तक कर सकते हो इस अप्रोच से भाई। फॉर्मूला अभी तक केवल एक बताया और उसी के क्वेश्चन की प्रैक्टिस चल रही है। देखो कहता है एक वृत्त की त्रिज्या तीस सेंटीमीटर है। क्या कहता है? एक वृत्त की त्रिज्या तीस सेंटीमीटर है, तो उस वृत्त की आर्क चाप बताइए जिसकी कॉर्ड जीवा तीस सेंटीमीटर लंबी हो। इस बार त्रिज्या नहीं दी, क्या दी है आपको? जीवा दी है। क्या दी है बच्चे आपको? जीवा। देखते हैं कितने लोग आंसर निकाल सकते हैं। और आपका समय हमने कर दिया शुरू। अब क्या कर दिया हमने? शुरू कर दिया। जल्दी से जल्दी से स्पीडली से आंसर देंगे सभी लोग, समय चल रहा है। एनडीए कोर्स वाले बच्चे चाहें तो देख सकते हैं, वैसे जरूरत पड़ेगी नहीं, वैसे जरूरत पड़ेगी नहीं एनडीए वालों को क्योंकि उनको काफी करवा चुके हैं, बट फिर भी आप लोग जाना चाहते हैं तो यस आप लोग जा सकते हैं। बहुत बढ़िया, एक सौ छब्बीस आ रहे हैं। कुछ बच्चे कह रहे हैं मैम हमसे नहीं हो पा रहा, कुछ ही लोगों इस पे वोट कर पाए हैं, हर एक बच्चे से ये वाला क्वेश्चन नहीं हो पाया है, तो कोई बात नहीं, समय रोक देते हैं और क्वेश्चन को समझिए अब आप लोग। क्या कि मैम इसने कहा किसी वृत्त की जो त्रिज्या है वो तीस सेंटीमीटर है, एक सर्कल बना लो, आपने इसकी रेडियस तीस सेंटीमीटर ले ली, बिल्कुल ले लीजिए। मैम उसने कॉर्ड जीवा भी तीस दी है, लिख लो इधर। तो ध्यान से देखो ये तो तीनों साइड इक्वल हो गई, समबाहु त्रिभुज इक्विलेटरल ट्रायंगल। कितना एंगल आ गया साठ डिग्री। उसने क्या पूछा है? आर्क, चाप। तो तुम्हारे पास कोण बराबर चाप बटे त्रिज्या, यानी चाप बराबर कोण गुणा त्रिज्या। कोण कितना है साठ डिग्री, रेडियन में बदलोगे पाई बटे एक सौ अस्सी, इंटू में रेडियस कितनी आ रही है तीस, तो यहां पर ये कैंसिल हो जाएगा तीन, ये भी कैंसिल हो गया दस। So what is the answer? Ten pi, जो कि कौन सा ऑप्शन है? ए। जितनों को भी समझ में आ गया ठोको लाइक एक बार, यस और नो।
बिल्कुल बहुत सिंपल तरीके से। रेडियस दी थी तीस तीस, जीवा दी थी तीस, समबाहु त्रिभुज बन गया था, कोण साठ डिग्री हो गया, कोण बराबर चाप बटे त्रिज्या का फॉर्मूला लगाया, और जो कोण होता है उसको चेंज करते हैं किसमें, रेडियन में, वो हमने चेंज करा है। ठीक है, आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन में इसने हमसे क्या कहा है, अ व्हील मेक 180 रिवॉल्यूशंस। एक जो पहिया है वो 180 रिवॉल्यूशंस, 180 चक्र काटता है, चक्कर लगाता है एक मिनट में। तो बताओ एक सेकंड में कितने रेडियन, एक सेकंड में कितना रेडियन वो चला होगा, एक सेकंड में कितना रेडियन वो चला होगा। सो आपके लिए यहाँ पर समय शुरू किया जा रहा है, देखिएगा जरा समय, टाइम स्टार्ट्स। करिए फटाफट से। मोटिवेशनल कैटलिस्ट बोल रहे हैं आग लगा दो, नहीं भैया आग वाग कुछ मत लगाओ, सिंपल अपना पढ़ लो, सिंपल अपना पढ़ लो, ठीक है, आग वाग कुछ भी मत लगाओ। वेरी गुड, बढ़िया पोल दे रहे हो यार, इसमें तो लगभग लगभग सभी बच्चे सही आंसर दे रहे हैं, इसमें तो लगभग सभी बच्चे सही आंसर दे रहे हैं। एंड पोल में एक्टिवली सभी लोग पार्टिसिपेट करिए, तभी एक्चुअल कंपटीशन पता चलेगा, तभी एक्चुअल कंपटीशन पता चलेगा। समय रोक दिया, आ जाओ। क्या करेंगे मैम, देखिए 180 रिवॉल्यूशन एक मिनट में, एक मिनट का मतलब 60 सेकंड में कितने चक्कर, 180, तो एक सेकंड में कितने चक्कर, तीन चक्कर लगाए उसने, है ना, क्या लगाए, तीन चक्कर। वो कह रहा है एक सेकंड में कितना रेडियन चला। अब जब पहिया एक चक्कर लगाता है सो एक चक्कर में कितनी दूरी चलता है, टू पाई। भैया ये यही तो पूछ रहा है ना, टू पाई, और चक्कर कितने आ रहे हैं एक सेकंड में, तीन, तो कितनी दूरी चली, थ्री इंटू टू पाई यानी कि सिक्स पाई। सो क्या है आंसर आपके पास, ऑप्शन सी। क्या है आंसर बच्चे, ऑप्शन सी। देख लो जरा, ज्यादातर 46% बच्चों ने ऑप्शन ए लगाया है, 46 बच्चों ने ऑप्शन ए लगाया है। नहीं नहीं भाई, गलत कर रहे हो। चलो भाई आप थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं थ्योरी के साथ। सो देखिएगा आपकी थ्योरी जो आप सब लोगों को पता है, एक बार इन्हें पढ़ लें कि हमारे पास अभी तक हमने सिस्टम्स की बात करी, अब सिस्टम से आगे बढ़ रहे हैं। सो हम कहते हैं हमारे पास अगर कोई समकोण त्रिभुज है, राइट एंगल ट्रायंगल है, मान लो बी पर, ये ए है और ये आपके पास बी है, और हमने कहा कि हमारे पास ये एंगल थीटा है, ये वाला, तो जो 90 के सामने वाली साइड है वो हाइपोटेनियस कर्ण होगी, जो उसके उधर जा रही है थीटा, जो भी कोण ले रहे हो भाई, कोण ये ले रहे हो तो इधर वाला परपेंडिकुलर लंब होगा, जिस पर ये बन रहा है उसको बेस कहेंगे, आधार। लेकिन अगर आप एंगल चेंज कर देते, मैं मार्कर बदल देती हूं, अगर आप कोण ये वाला लेते नीले रंग वाला, तो ये वाली साइड क्या हो जाती, परपेंडिकुलर, और ये वाला साइड क्या हो जाता, आधार, बेस। यानी कोण के बदलते ही लंब, आधार, परपेंडिकुलर और बेस बदल जाते हैं। फिलहाल डायग्राम के अकॉर्डिंग यही है, तो आप सबको पता है, बस एक बार रिवाइज करना है। कौन सा, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, या आप कह दो लाल बटे कक्का। सो सब एक बार देख लीजिएगा ध्यान से। Sine theta perpendicular upon hypotenuse लंब बटे कर्ण, cos theta base upon hypotenuse आधार बटे कर्ण, tan theta perpendicular upon base लंब बटे आधार, cot theta base upon perpendicular आधार बटे कर्ण, सेक थीटा हाइपोटेनियस अपॉन में बेस कर्ण बटे आधार, और cosec theta hypotenuse upon perpendicular कर्ण बटे लंब। क्लियर है सभी को? क्लियर सभी को? सामने वाले का परपेंडिकुलर होता है, बिल्कुल जो कोण ले रहे हो उसके सामने परपेंडिकुलर होता है। तो जैसा कि मैंने आपसे कहा था ना क्या कि कंसेप्ट के साथ साथ प्रैक्टिस भी कराऊंगी, बस आप लोग अपना प्यार बनाए रखना। सौ क्वेश्चन तो कहीं नहीं गए, यहाँ करेंगे ही करेंगे, और इन्हीं का ट्रिग्नोमेट्री ही चल रहा है, तो आज दिन में ट्रिग्नोमेट्री ही उड़ाएंगे। अनअकैडमी पर भी इसी का स्पेशल क्लास लगाऊंगी प्रैक्टिस का। चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट मैम, नेक्स्ट पर आ जाओ बच्चा। बेसिक सी बात लिखी है यहाँ पर, क्या लिखी है अगर तुम्हें दिख रही है तो देखिएगा जरा कि जो साइन थीटा होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, उसको हम लोग कहते हैं वन अपॉन कॉसेक थीटा, या कॉसेक थीटा को वन अपॉन साइन थीटा, एक दूसरे के उल्टे होते हैं। Cos theta one upon sec theta या sec theta one upon cos theta उल्टा होता है। इसी तरह से टेन थीटा कॉट थीटा का रिवर्स है, और टेन थीटा को साइन अपॉन कॉस कह सकते हैं, सो कॉट थीटा को कॉस अपॉन साइन। एक भी फॉर्मूला, एक भी कंसेप्ट नहीं छोड़ूंगी, सारे के सारे कवर करूंगी, ठीक है। कुछ बच्चे यहाँ लिख रहे हैं कि मैम प्लीज नेक्स्ट स्लाइड पे आ जाओ, ये सब पता है। बिल्कुल अचल आपको पता है, लेकिन मुझे हर एक बच्चे को लेके चलना है, तो एक बार के लिए पेशेंस बनाना होगा। अच्छा भी आएगा तो लो भी आएगा, लेकिन पूरा चैप्टर थॉरली रिकॉल हो जाएगा। पंद्रह दिन बाद पेपर है, तो ये नहीं कि आप घर बैठ के दोबारा किताब खोल रहे हो इस चैप्टर को निपटाने के लिए। इस स्कीम से मैं यहाँ पर आपके सामने ये चैप्टर्स लेकर आई हूं। सो देखिएगा अब आपका अगला क्वेश्चन शुरू हो गया। जो फॉर्मूले बताए हैं उन्हीं फॉर्मूलों पर क्वेश्चन दिया है मैंने आपको। अगर फाइव कॉट थीटा फोर है तो आपसे पूछा जा रहा है, क्या पूछा जा रहा है कि वैल्यू बताइए इसकी कितनी होगी। एंड आपके लिए समय शुरू कर रहे हैं तीस सेकेंड का। देखें कितने लोग देंगे, देखें जरा कितने लोग आंसर देंगे।
स्टार्ट कर दो भैया वोटिंग, ये तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। फटाफट से वोटिंग स्टार्ट होनी चाहिए सभी की, जल्दी से स्टार्ट होनी चाहिए वोटिंग अपनी। Very good very good very good, बहुत बढ़िया। इसमें तो 100% वोट आना चाहिए। पोल आपके यूट्यूब पर स्टार्ट हो चुका है, बस तुम्हारे हाथ में तुम कितना अच्छा परफॉर्म करते हो। कैसे भाई इसमें कम बच्चे वोट दे रहे हैं, केवल 64 ही वोट आए हैं मेरे पास, ऐसा कैसे हो गया? एक बार फोन रिफ्रेश करना पड़ेगा क्या? ये तो लड्डू क्वेश्चन था, इसमें कैसे कम वोट चले गए?
धीरे धीरे आ रहा है, धीरे धीरे।
अच्छा धीरे धीरे आ रहे हैं पोल, नेट की सिग्नल की प्रॉब्लम हो सकती है। चलो खैर हम इस क्वेश्चन को कर लेते हैं। मैम कॉट थीटा को आप यहां से फोर अपॉन फाइव लिखोगे। यहां पर मैम आपको पता है कॉट जो होता है कॉस अपॉन साइन, अगर साइन को कॉमन ले लें three minus cot theta upon में one plus two cot theta हो जाएगा। मैम वैल्यू रख दीजिएगा five minus three into four upon में फाइव, इसी तरह से one plus two into four upon five. LCM लेंगे तो ट्वेंटी फाइव में से ये गया, ऊपर आ जाएगा आपके पास थर्टीन, और नीचे देखेंगे पांच और आठ कितना तेरह, कैंसिल हो गया, आंसर कितना आ गया मैडम वन। कितना आंसर आ गया वन। देखो जरा, बिल्कुल सही बात। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे, नेक्स्ट क्वेश्चन भी अगेन आपके साथ है, उससे पहले फिर से कंसेप्ट आ गए अब आपके पास। देखो जरा क्या कहता है ये कंसेप्ट। अब ये देखना, यहां से धीरे धीरे बिल्डिंग तैयार होती जा रही है। ट्रिग्नोमेट्रिकल आइडेंटिटी, सबसे पहले आपके पास एक बेसिक आइडेंटिटी होती है sine square theta plus cos square theta बराबर वन। क्या होती है basic identity? Sine square theta plus cos square theta बराबर वन। देखना इस आइडेंटिटी पर कितने क्वेश्चंस कवर होंगे अब आपके। मैम देखिए यहां जब ये है तो क्या इधर से sine square theta is equals to one minus cos square theta लिख सकते हैं। वन को वन का square a minus b and a plus b लिखा जाएगा, बिल्कुल जी। मैम इधर स्क्वायर आ रहा है, एक काम करो मैम साइन थीटा इसको अपॉन में ले आओ one plus cos theta, so is equals to one minus cos theta upon sine theta हो जाएगा। अब ये जो इतना बड़ा सॉल्व कराया है ना, इसको सॉल्व की बजाय हमने कहा याद रखो क्या कि one minus sine theta upon cos theta को cos theta upon one plus sine theta कह सकते हैं। ऐसे ही one plus cos theta upon sine theta को sine theta upon one minus cos theta कह सकते हैं। क्लियर है वैरायटी? जल्दी से बोलिए क्लियर है?
एक कह रहा है मैम जल्दी चलो, बेलगांव बहुत दूर है। मैं तो जल्दी क्या, मैं तो दौड़ भी लूंगी, मेरे लिए तो कुछ भी नहीं है। पेपर तुम्हें निकालना है और सारे फॉर्मूलों का कलेक्शन अभी तक किसी किताब में नहीं मिल रहा है, तुम्हें यहां मिलेगा, टेलीग्राम से डाउनलोड कर लेना, ठीक है। सो एक तो ये आपके पास तैयार हुआ। अब ये नीचे लिखा है एक शॉर्ट ट्रिक का जो काम करता है, क्या है शॉर्ट ट्रिक का काम, देखो जरा कि कभी भी अगर आपके पास a sine theta plus b cos theta c है, क्या कहा, मार्कर चेंज कर लेते हैं इसके लिए, कि अगर आपके पास a sine theta plus b cos theta c है और a cos theta minus b sine theta पूछ रहा है कितना, तो वैल्यू याद रखना under root a square plus b square minus c square. कैसे आती है, क्या आती है, जब डिटेल्ड बैच पढ़ाया है तो वहां पूरा पूरा आपको इसे समझाया है मैंने, तो एक बार साइड में अगर करवा दें, क्योंकि कुछ बच्चे कहते हैं मैम नहीं हो पा रहा, तो a sine theta plus b cos theta आपको कितना दिया है c, और a cos theta minus b sine theta पूछ रहा है, मान लो ये x है, अगर ये पहली कंडीशन है तो ये दूसरी कंडीशन है। क्या करिए यहाँ पर, इन दोनों कंडीशंस का स्क्वायर जोड़ दीजिए। जब जोड़ेंगे so a square sine square theta, a square cos square theta, a square आएगा क्योंकि साइन स्क्वायर कॉस स्क्वायर तो वन हो जाएगा, b square cos square theta, b square sine square theta, इधर से two a b sine theta cos theta minus two a b cut गया। सो आगे जब बढ़ेंगे x किसके बराबर, under root a square plus b square minus c square. तो ये शॉर्ट ट्रिक तैयार। और एक्स ग्रुप में लिख लेना ब्लैंक पेज पर, क्या लिख लेना कि चित्रा मैम ने कहा था कि एक्स ग्रुप का अगर चार दिन पेपर है और चार शिफ्ट है तो एक शिफ्ट में 110% क्वेश्चन आएगा, नहीं आए तो बोल देना इस ट्रिक पर, डैम श्योर आएगा, डैम श्योर, लिख लेना आज ही, ठीक है। तो चलो देखो जरा अब क्वेश्चन की बारी। आपके पास जो अभी आइडेंटिटी बताई उन्हीं पे क्वेश्चन दिया है, मर्जी तुम्हारी, कोई सा भी तरीका लगा लेना क्योंकि बहुत सारे तरीके हैं, पता नहीं आप कौन सा तरीका लगाना प्रेफर करेंगे। तो आपके पास क्वेश्चन हमने स्टार्ट कर दिया है और आपका पोलिंग समय दीजिए, साथ में क्वेश्चन की नंबरिंग भी देखते हुए चलना, कितने क्वेश्चन हो गए। सौ क्वेश्चन का कमिटमेंट करा है आपसे,
एक बच्चा लिख रहा है टिग्नो पूरा हो जाएगा, तो उससे बस इतना बोलो तीन घंटे रुक हो जाएगा।
तीन घंटे रुक बेटा, ट्रिग्नो हो जाएगा। सचिन कह रहा है मैम हरी अब पूरा ट्रिग्नो करना है। बेटा जी हो जाएगा, छोड़ दो मेरे ऊपर, भरोसा तो करो। मुझे लग रहा है आप ट्रिग्नोमेट्री यूनिट मान रहे हो क्या? ये मुझे लग रहा है इसमें चीज में कंफ्यूज हो रहे हैं, ट्रिग्नो यूनिट और इसमें है।
हाँ बिल्कुल थॉरोली जब पढ़ाए हैं तब कवर करें, तो यहाँ आप थोड़ा फास्टली चलेंगे, रिकॉल करेंगे केवल। टाइम स्टॉप्स, आ जाइए, देखिएगा कैसे करेंगे। मैम ब्रेक कर लो, क्या चाहिए मैम? यहाँ पर जो ये कॉज आ रहा है इसको cos alpha upon sine alpha लिखेंगे कॉट को। ये जो है मैम इसको हम लोग क्या लिखेंगे, sine alpha upon cos alpha. Ma'am एक तो एलसीएम लेते ही कट गया, साइन स्क्वायर अल्फा, कितना बचेगा, sine alpha plus cos alpha. आगे बढ़ेंगे, कॉस स्क्वायर अल्फा कितना बचेगा, sine alpha plus cos alpha. Ma'am इसे कॉमन लेंगे तो अंदर तो sine square cos square one, यानी answer sine alpha plus cos alpha option B. ये तो है ट्रेडिशनल तरीका जो फॉर्मूले से चला जाता है। अब जिसको मन है नहीं भैया मैं तो नहीं जाऊं फॉर्मूले से, मुझे तो शॉर्ट में चाहिए, सो शॉर्ट में कर ले, एंगल की वैल्यूज तो पता है। अल्फा को अपनी मर्जी से कुछ भी मान लो, कुछ भी मैं क्या मान लो, चलो अल्फा को अपनी मर्जी से आप मान लो नब्बे पैंतालीस डिग्री मान लो, ठीक है। So one upon two root two और अंदर वन प्लस वन टू, आगे बढ़ोगे one upon two root two one plus one two, so यहां पर ये कैंसिल हो जाएगा, two upon root two root two आएगा। चेक करो किस ऑप्शन से रूट टू आ रहा है। अगर आप पहले ऑप्शन में रखते हो तो ये तो जीरो हो गया, ये भी नहीं आएगा, ये भी नहीं आएगा, रूट टू यहीं से तो आएगा, खत्म बात। तो दो दो ऑप्शन दे रहे हैं, जिसको जैसे मर्जी वैसे कर लेना, ठीक है। 45 रख लीजिए या फॉर्मूला लगा लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक एक्सप्रेशन है, इसकी वैल्यू मर्जी तुम्हारी, एंगल रख के करना या फॉर्मूला लगाना। समय शुरू, समय शुरू, क्योंकि अल्टीमेटली टारगेट तो ये है ना क्वेश्चन हो। मेरे हिसाब से एंगल रख के जल्दी हो जाएगा, कोण रख के ये जल्दी हो जाएगा क्वेश्चन। कोण रखिएगा सारे के सारे। गया वो
हम्म, नीचे।
yes yes yes, very good very good, शाबाश यार। 500 बच्चे देख रहे हो, मानती हूँ 100 के बच्चों में फोन में ये पोल नहीं आ रहा होगा, बाकियों के में तो आ रहा होगा। 400 वोटिंग तो दो, कंपटीशन अच्छा खासा होगा।
थोड़ा समय लग रहा है, अगर आप समय दे रहे हैं तो तीन सौ साढ़े तीन सौ वोट आ रहे हैं।
सर ज्यादा समय दूंगी तो क्वेश्चन भी तो नहीं हो पाएंगे।
नहीं, मैं वैसे बता रहा हूँ कि साढ़े तीन सौ तक वोट आ रहे हैं।
ओके, मुझे लग रहा है जिन बच्चों के में पोल नहीं आ रहा, मैं फिर बता देती हूँ दोबारा से। एक तो आप सब लोग अपना फोन अपडेट कर लीजिएगा यूट्यूब, ठीक है, और फोन को वर्टिकल रखिए, वीडियो ना स्लाइड में मत चलाइए, हॉरिजॉन्टल वर्टिकल में चलाइए, पोल बिल्कुल आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए भाई समय रोक देते हैं, ज्यादा ही हो गया।
मैम एंगल लेके करूंगा मैं, तो क्या करूंगा, एंगल थीटा की जगह 45 डिग्री रख लूंगा, या थीटा की जगह और भी आसान 0 डिग्री रख लो। 0 डिग्री रखते ही साइन 0 0 कॉस 0 कितना होता है 1, और इधर साइन है 0, सो आंसर कितना आ गया 1, ऑप्शन ए। क्या है answer? Option A. I think so सभी ने लगा दिया होगा सही जवाब, वेरी गुड। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अगेन जो फॉर्मूले बताए हैं उन्हीं पर बेस्ड है आपका, देख लीजिएगा जरा। अगर x आपका एक्यूट एंगल न्यून कोण है, so under root one plus sine x upon one minus sine x कितना होगा? चलिए भाई समय शुरू, फोड़ो क्वेश्चन को। पोलिंग आपकी स्क्रीन पर आ रही होगी अब तो क्लियरली, हैबिचुअल हो जाओगे अब आप भी थोड़ी देर में। चलिए मैं पोल रोक रही हूं उस समय, आप चलने दीजिएगा अभी, ठीक है। देखो जब भी ऐसा क्वेश्चन आता है ना साइन कॉस में, आपको क्या करना होता है, कॉन्जुगेट से ऊपर नीचे इंटू करिए one plus sine x upon में one minus sine x. So ऊपर होल स्क्वायर होगा, वन प्लस साइन एक्स आ जाएगा, नीचे one minus sine square x cos square x under root है तो कॉस एक्स, अपॉन में अलग अलग कर दीजिएगा, one upon cos x sine x upon में cos x. So one upon cos x sec x और इधर tan x, answer is option A. क्या है आंसर आपका? ऑप्शन ए। बिल्कुल बच्चे बिल्कुल इसका पीडीएफ डालेंगे। तो बढ़ जाते हैं अगला क्वेश्चन अपना, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट। आप सभी लोगों से कह रहे हैं नंबरिंग भी देखते हुए चलना, पता चलेगा यस कितने क्वेश्चंस करे। टाइम शुरू। क्वेश्चन नंबर 14, क्वेश्चन नंबर 14, जल्दी से। पोलिंग के साथ में एक अच्छी फाइट होती है, आपको पता चलता है कितने बच्चे सही जवाब दे रहे हैं, किन से आपकी फाइट है, किन से आपकी फाइट है। ये देखो पोल दिए हुए अभी हुए हैं कुछ ही समय और लगभग 100 पोल आ चुके हैं, लगभग 100 पोल आ चुके हैं, ठीक है बेटा। जितने भी लोग कमेंट्स में आंसर दे रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट है प्लीज पोलिंग में आंसर दीजिए ज्यादा से ज्यादा। मैम अभी तो हमने पढ़ा था यहाँ पे, अगर हम ध्यान से देखें, क्या देखें ध्यान से कि ये cos theta cos theta one upon sec भी cos थीटा होता है, सो cos स्क्वायर थीटा तो बाहर आ गया, अपॉन में ma'am one plus sine theta into one minus sine theta ही रहेगा, ऊपर एलसीएम लेंगे one minus sine theta plus one plus sine theta, ये कैंसिल हो जाएगा, ये तो ma'am cos square theta, so कितना बच गया टू, यानी आंसर इज ऑप्शन बी। क्या है आंसर? Option B.
ठीक है, चलें आगे। एक लड़का लिख रहा है पिछला क्वेश्चन गलत है। क्या गलत है भैया पिछले क्वेश्चन में, देख के बता जरा। नेक्स्ट क्वेश्चन फिर से आपका उसी तरह से है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, एक एक्सप्रेशन है cosec minus sine, sec minus cos, tan plus cot. मर्जी तुम्हारी है, कैसे भी कर लेना, एंगल लेके कर लेना या फॉर्मूला लगा लेना। सो आपका समय अब शुरू। एंगल से करो या आप फॉर्मूला लगा के करो, कैसे भी करो, आंसर आना चाहिए। और इसीलिए हम लोग यहाँ आप और हम मिलके काम रिजल्ट पे करेंगे, इसीलिए मैं भी बोर्ड से हटके पूरा बोर्ड आपके लिए है। चलिए भाई, मैम मैं तो एंगल से करूंगा, मुझे एंगल ज्यादा आसान लगता है, कर ले, मैं भी एंगल से ही बता देती हूँ। थीटा की जगह 45 डिग्री रख लेना। So root two minus one upon root two, ma'am root two minus one upon root two, tan forty five one plus one. Ma'am LCM लेंगे इधर, so two minus one, one upon root two, इधर भी वन अपॉन रूट टू, और इधर तो टू लिखा ही है, रूट टू और रूट टू हो जाएगा टू, सो आंसर कितना वन, ऑप्शन बी। क्या है आंसर बच्चे? ऑप्शन बी। बहुत बढ़िया, शानदार जा रहे हो, शानदार जा रहे हो। देखो जरा, अच्छा इसलिए कह रहा है लड़का, ले भाई कर दिया, बाकी तो सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए, क्वेश्चन नंबर सोलह, देखते हैं कितने लोग इसे फोड़ते हैं। एंगल रखो या शॉर्ट ट्रिक लगाओ, मर्जी तुम्हारी। हाँ बच्चे एंगल कोई भी रख सकते हैं, बस ध्यान ये रखना होता है कोण वो बिल्कुल भी ना रखें जहां पर वैल्यू या तो नब्बे डिग्री या मतलब अनंत ना आ रही हो, इनफाइनाइट ना आ रही हो, उसके अलावा आप कुछ भी रख सकते हो। ठीक है, सो समय आपका शुरू कर दिया है मैंने। ज्यादातर बच्चे ना अभी भी कमेंट्स में आंसर लिख रहे हैं, मुझे लगता है कुछ करनी पड़ेगी सेटिंग में कि पोल पर आओ ज्यादा से ज्यादा, कमेंट लिख के कुछ नहीं मिलेगा। देखो अगर आप पोल में आंसर दोगे और कमेंट्स में सिर्फ वही बात लिखोगे जो आपको पूछनी है, तो डेफिनेटली क्लास हमारी बहुत अच्छी जाएगी और रिजल्ट भी, भी काम आएगी, ये चीज बहुत काम आएगी, ये चीज आपके एक फाइट होगी, मजा सा आएगा। ठीक है, जिनके में पोल नहीं आ रहा फोन को अपडेट कर लीजिए, आ जाएगा। सो समय मैंने यहाँ रोक दिया, मैम आपने तो बताया था अभी कि sine theta upon one plus cos theta कहीं भी आता है तो इसको one minus cos theta upon sine theta लिख सकते हैं, short trick. Ma'am sine sine LCM cut गया, यहां माइनस कॉस प्लस कॉस भी कट गया, वन और वन टू आंसर। क्या है आंसर इसका? टू। वेरी गुड है ना जी। तो आ जाओ चलें अगले क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये जो शॉर्ट ट्रिक अभी समझाई थी वही वाली शॉर्ट ट्रिक है, क्वेश्चन नंबर सत्रह। और फोड़ना है इस क्वेश्चन को, फोड़ना है, जड़ से उखाड़ के फेंकना है, शॉर्ट ट्रिक है। वन टू थ्री गो, करो अटैक। अखिल कह रहा है जिस किसी का भी पोल नहीं आ रहा है वो फोन को वर्टिकल देखो, मतलब सीधा, और कमेंट्स पे आ जाओ, पोल आ जाएगा। बिल्कुल सही कह रहा है अखिल। कमेंट्स को ऑफ कर दो मैम, तब सब पोल करेंगे। अच्छा जी, पोल जिसका भी नहीं आ रहा है, मैं फिर बोल रही हूँ यूट्यूब के लिए अपडेट कर लो, हो जाएगा। अभी पहली बार हुआ है तुम लोगों के फील्ड में, चलो एक नई चीज का आगाज तो हमने करा The Tutors Academy ने, है ना। अब सब जगह पोल आएगा देखना, डिफेंस कैटेगरी में अभी तक कहीं पोल नहीं था, ठीक है। चलिए भाई time stop. Ma'am cos sine में इक्वेशन है, मैम इधर प्लस है तो ये माइनस है, और मैम देखो जरा कोफिशिएंट गुणांक बदल रहे हैं, इधर ए कॉस का था तो ए साइन का था। मैम आपकी शॉर्ट ट्रिक कि ये जो वैल्यू आ रही है ना फोर, किसके इक्वल होती है, अंडर रूट में A square plus B square minus C square जो लिखा है नाइन, तो स्क्वायर कर दो, क्या A square plus B square twenty five आ जाएगा। This is the answer option A. क्या है आंसर? ऑप्शन ए, ठीक है,
फर्स्ट फर्स्ट टाइम साढ़े तीन सौ क्रॉस है वो।
वेरी गुड, बहुत बढ़िया। धीरे धीरे ऐसी इंप्रूव होगा। देखो थ्री सेवेंटी वन वोट्स आए हैं इस समय, थ्री सेवेंटी वन वोट्स आए हैं। सो अगले क्वेश्चन पर चलते हैं और देखते हैं आप कितना रिकॉल कर रहे हैं। मजा आ रहा होगा। एक तरह का शॉर्ट ट्रिक पढ़ाया, रूल बताया, उसी पर क्वेश्चन की प्रैक्टिस करवा दी, उसी पर क्वेश्चन की प्रैक्टिस, तो समय शुरू करवा दिए, समय शुरू करवा दिए, ठीक है। एक कह रहा है मैम ये तो बच्चा लेवल है, कितनी बार प्रैक्टिस कराओगे? बेटा बिल्कुल मानते हैं बच्चा लेवल है और कई बार करवा चुके हैं, सब यही करवाते हैं, बट जिस पेपर के लिए आप जा रहे हो उसकी डिमांड भी तो यही है ना, करना तो आफ्टर एट ऑल पेपर ही क्लियर है।
एक बच्चा गया वाटर भी।
दीजिए भाई आंसर दीजिए। चलिए समय रुक जाता है। मैम यहां पर देखिएगा cos theta, cos theta plus minus sign change हो रहे हैं। ये जो वैल्यू आ रही है ना मैम वन, किसके इक्वल आनी चाहिए? ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर माइनस में सी स्क्वायर का अंडर रूट लगाओ या मत लगाओ, क्योंकि वन है राइट साइड में। और जब मैम उठाकर इसको इधर ले जाएंगे सो कितना आ जाएगा? टू। चेक करो कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन सी। कौन सा ऑप्शन है बच्चे? ऑप्शन सी। यस और नो? बिल्कुल सही बात, ऑप्शन सी है। तो बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, देखो कितने क्वेश्चन हुए तुम्हारे। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, अगर x बराबर h plus p sec alpha है, y बराबर k plus q cosec alpha है, तो बताओ इनमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा? एंड समय शुरू। ओके सुमित प्रसाद, ओके सुमित प्रसाद, मैं देख लूंगी, देख लूंगी, मैं देख लूंगी। चलिए भाई समय रोक देते हैं पोल का। मैम देखिए ऑप्शन पर जब नजर डाली तो कहीं भी ना तो सेक आ रहा ना कॉसेक, यानी एक बात समझ में आ रही है मैम कि ये जो सेक है और कॉसेक है ना, इसको गायब करना है। अब सेक और कॉसेक में तो कोई आइडेंटिटी होती ही नहीं है। सेक का उल्टा कॉस, कॉसेक का उल्टा साइन, यानी आइडेंटिटी इसमें होती है। क्या पहली कंडीशन से सेक अल्फा को x minus h upon p लिख सकते हैं? सेकेंड कंडीशन से कॉसेक अल्फा को y minus k upon q लिखेंगे। सेक का उल्टा होता है कॉस, कॉसेक का उल्टा साइन, और आपको पता है sine square alpha plus cos square alpha one होता है। सो पलट दो, p square upon x minus h का whole square, q square upon y minus k का होल स्क्वायर बराबर वन। क्या हो जाएगा ऑप्शन सी? क्या हो जाएगा ऑप्शन सी? एक बच्चा लिख रहा है इक्वेशन ऑफ हाइपरबोला, नहीं बेटा, कहां से पढ़ लिया इक्वेशन ऑफ हाइपरबोला? नहीं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ दौड़ते हैं। जो आइडेंटिटीज बताई हैं सिर्फ उन्हीं पर क्वेश्चन अभी दे रहे हैं। एक कंडीशन आपको दी है, अगर दिख रहा है इसकी वैल्यू कितनी होगी। समय शुरू आपका, समय शुरू दीजिए।
ऋतिक बेटा कमेंट्स में आंसर दे, और जो बच्चे कह रहे हैं कमेंट ऑफ कर दो, ध्यान नहीं लग रहा, एक काम करो ना, आप खुद ही कमेंट ऑफ कर लो अपने फोन की सेटिंग में जाके। क्यों, बहुत सारे बच्चों के उसमें पोल नहीं आ रहा, सो वो लोग ऐसे ही आंसर देंगे। ठीक है बच्चे, ओके, हम लोग तो टाइम यहाँ पे रोक देते हैं क्योंकि हो चुका, आप लोग बाकी कीजिएगा। क्या करेंगे आप ma'am? One plus cos alpha upon में साइन अल्फा अपॉन को इधर ले जाओ, sine square alpha upon one minus cos alpha लिख सकते हैं? यस और नो में जवाब दो, लिख सकते हैं क्या? बिल्कुल लिख सकते हैं मैम। तो मैम इधर देखो, ये वाली चीज जो है ना, ये क्या बनेगी? Sine square alpha upon one minus cos alpha. ये क्या बनेगा? Sine square beta upon one minus cos beta. और ये क्या बनेगा? Sine square gamma one minus cos gamma. Multiply कर देंगे अगर उठा के ma'am, so one minus cos alpha, one minus cos beta, one minus cos gamma का होल स्क्वायर किसके बराबर? Sine square alpha, sine square beta, sine square gamma. और ये स्क्वायर हटेगा, so plus minus sine alpha, sine beta, sine gamma. Option A क्या है? ऑप्शन ए। साढ़े तीन सौ बच्चों ने वोट दिया है इस बार, बिल्कुल सही। एंगल से चाहो एंगल से भी कर सकते हो, जैसी आपकी मर्जी। सो, अगला क्वेश्चन आपके पास एंड आने वाला क्वेश्चन है ये एग्जाम में hundred and ten percent, hundred and ten percent जल्दी से फोड़ना है, केवल और केवल तीस सेकेंड का समय देंगे। आंसर पोल में दो, कमेंट्स में दो, बस क्वेश्चन फोड़ो। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, फोड़ दीजिए क्वेश्चन को। देखो बहत्तर प्रतिशत बच्चा है जो सही आंसर दे रहा है, बहत्तर प्रतिशत बच्चा है जो सही आंसर दे रहा है। उसके अलावा बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो गड़बड़ कर रहे हैं। चलिए भाई, मेरी तरफ से आपका समय होता है समाप्त। मैम देखिए, इसने ना हमको साइन में दिया है और कॉस हमसे पूछा है। मैम क्या यहां से sine theta one minus sine square theta कह सकते हैं? तो ये तो मैम साइन थीटा बराबर कॉस स्क्वायर थीटा हो गया। जो पूछ रहा है मैम इधर आना, कॉस स्क्वायर थीटा की जगह sine theta, cos to the power four फिर से साइन स्क्वायर थीटा, और इसकी वैल्यू तो ऑलरेडी वन दे रखी है ma'am. What is the answer? Option B. क्या है आंसर? Option B. मजा आया? चलें आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो जरा, अगेन शॉर्ट ट्रिक पर है। Three sine theta plus five cos theta अगर फाइव है तो बताइएगा five sine theta minus three cos theta कितना होगा। समय स्टार्ट।
पंद्रह परसेंट चार्जिंग पे लगाना पड़ेगा।
पूरे।
यस यस यस, जल्दी से फोड़ दीजिए क्वेश्चन को। वेरी गुड वेरी गुड। और अगर आज ट्रिग्नोमेट्री निपटानी है, चाहते हो कि अगले पंद्रह दिन बाद जब एग्जाम है मैम अब हमें ट्रिग्नोमेट्री दोबारा ना उठानी पड़े, तो आज का सेशन ईमानदारी से करना, मेरी गारंटी है ट्रिग्नोमेट्री उठानी नहीं पड़ेगी आपको दोबारा। सो देखो जरा, अरे हाँ मैम प्लस है माइनस है, क्या कहोगे? यस मैम प्लस है माइनस है, कोफिशिएंट बदल रहे हैं, तो इसकी वैल्यू अंडर रूट में A square plus B square minus C square कितनी आ जाएगी? थ्री, यानी कि क्या हो जाएगा इसका आंसर? ऑप्शन बी। क्या हो जाएगा इसका आंसर? ऑप्शन बी। ठीक है, सचिन राजपूत क्या कह रहा है? बिल्कुल सचिन, कोशिश करूंगी मैं, कोशिश करूंगी। सारे क्वेश्चन वो ले रहे हैं जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से है। अब बात आती है इसमें आपकी नेक्स्ट आइडेंटिटी। देखो बड़ी ही जबरदस्त आइडेंटिटी है, इस पर भी आपके डायरेक्टली क्वेश्चंस बनते हैं। क्या कहती है आइडेंटिटी कि कहीं पर भी अगर आपका one plus tan square theta लिखा होता है तो आप लोग इसको सेक्स स्क्वायर थीटा कह देते हो। One plus tan square theta कितना बोलते हो? Sec square theta. और अगर उठा के इधर ले जाएं तो sec square theta minus tan square theta one हो गया। A square minus B square कितना होता है? A plus B A minus B. तो क्या यहां से sec theta minus tan theta को वन अपॉन में sec theta plus tan theta या फिर sec theta plus tan theta को one upon sec theta minus tan theta कह सकते हैं। यूज होगा इसका मैम, यूज होगा कहाँ? एग्जाम्पल क्वेश्चन आया कहीं पर sec theta plus tan theta is equals to four है, तो जल्दी से बताओ कॉस थीटा क्या होगा। बच्चा लग गया साइन कॉस में तोड़ने में, उसने देखा सेक प्लस टेन है तो सेक प्लस टेन रेसिप्रोकल है इसका, यानी sec theta minus tan theta तुरंत ही इसका उल्टा वन बाय फोर, दोनों का एडिशन करिएगा, ये कैंसिल हो जाएगा। टू सेक थीटा किसके इक्वल आ जाएगा? Four plus one by four, seventeen by four, यानी टू अपॉन में गया, so sec theta seventeen upon eight या कॉस थीटा कितना? फोर, एट अपॉन में सेवनटीन आंसर। समझ में आई इसकी इंपॉर्टेंस सभी को? जल्दी बोलिए, eight upon seventeen, very good. अब नहीं बोलेगा कुछ वो, अच्छा जी सभी का एट अपॉन सेवनटीन आ रहा है, देख लीजिएगा। तो चलिए अब आती है बात इस पर बेस्ड क्वेश्चन की। देखिए जरा कौन आंसर देगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्ड चल रहा है और समय स्टार्ट। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्ड चल रहा है, समय स्टार्ट। दो आंसर, दो आंसर बच्चे।
बस कोशिश यही कि आज जितने भी क्वेश्चन करें ना मैम, सारे वो करें जो एग्जाम में हिट मारे। और अगर आप लोगों को मेरी किताबें करनी है तो मैं अपनी किताबें यूट्यूब पे तो पहले ही करा चुकी हूँ, जो टॉपिक वाइज प्रैक्टिस सेशन लगाया था। आज रात ट्रिग्नोमेट्री का सेशन लगाऊंगी अनअकैडमी पर डेढ़ से दो घंटे का। सो, यही चीज वहां और ज्यादा कंफर्म हो जाएगी आपकी। ठीक है बच्चे, सो समय रोक देते हैं। मैम देखिए sec theta minus tan theta four by three उसने आपको दिया है, तो आप यहां से sec theta plus tan theta को इसका उल्टा थ्री बाय फोर कह दो, दोनों को जोड़ दीजिए, ये कैंसिल हो जाएगा। टू सेक थीटा आपके पास four by three plus three by four, LCM लेंगे नीचे ट्वेल्व, ऊपर सिक्सटीन और नाइन ट्वेंटी फाइव आ जाएगा, यानी कॉस थीटा 24 अपॉन 25। लेकिन ये तो साइन थीटा पूछ रहा है, सो साइन थीटा कितना seven upon twenty five, option C. Pythagoras theorem triplet बन रहा है, ये क्या बन रहा है ये आपका triplet. Is that clear? Very good. तो चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा जरा, क्वेश्चन नहीं, अगेन आपका नेक्स्ट फॉर्मूला। जैसे हमने अभी आइडेंटिटी टेन और सेक के लिए पढ़ी, ऐसे ही हमारी आइडेंटिटी कॉट और कॉसेक में भी होती है कि one plus cot square theta cosec square theta होता है। तो इसको क्या लिख सकते हैं, cosec square theta minus cot square theta बराबर one. A square minus B square का फॉर्मूला लगाएंगे, so cosec theta plus cot theta one upon cosec theta minus cot theta, या उल्टा कह दो इसे, ये भी शॉर्ट ट्रिक का काम करता है आपका। अब बात आती है मैम क्वेश्चन दे दो इस पर बेस्ड, सो ये रहा क्वेश्चन इस पर बेस्ड आपका। क्वेश्चन नंबर 24, फोड़ दीजिए क्वेश्चन को, मर्जी तुम्हारी कैसे भी कर लो, चाहे एंगल से करो चाहे फॉर्मूले से करो, जैसे चाहे वैसे कर सकते हो, एंगल से करो या फॉर्मूले से करो, करो जल्दी से। एक लड़का मुझे लिख रहा है स्पीड बनाओ मैडम। बेटा मेरे से मत बोल स्पीड बनाओ, पेपर मुझे नहीं देना, पेपर तुम्हें देना है। मैंने स्पीड बना दी ना तो तुम ही लोग कहोगे मैम क्या हो रहा है, आराम आराम से, हौले हौले से, जैसे अभी स्टार्टिंग में कह रहे थे। ठीक है, बुक कैसे बाय करें गोविंद? अगर आप इस वाले एनडीए, इस वाले एयरफोर्स एग्जाम के लिए बोल रहे हो तो अब इतना समय नहीं है कि आप बुक खरीदो। जितनी भी पीडीएफ हम लोग टेलीग्राम चैनल पे देंगे आप वहां से उन्हें परचेज करके करिएगा, ठीक है, और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई चार्ज आपसे नहीं ले रहे, ठीक है।
फ्री ऑफ कॉस्ट है। परचेज।
हाँ देखो कैसे करोगे, क्या बताऊं बताओ, एंगल रख के करें या कैसे करें, जल्दी बोलो, एंगल रख के करें या मैम फॉर्मूले से बताइए। चलो फॉर्मूले से बता देते हैं, प्रैक्टिस हो जाएगी, कमांड हो जाएगी। मैम जो ये sec theta plus tan theta है ना, इसकी जगह one upon sec theta minus tan theta रख लो। अरे रख लो, क्या दिक्कत है, नीचे वाला एज इट इज छोड़ दो के पूरे का होल स्क्वायर, ठीक है, नीचे कुछ चेंज नहीं कर रहे। मैडम इधर ना जरा एलसीएम ले लीजिएगा, so one minus sec theta minus minus plus tan theta, अपॉन में sec theta minus tan theta, ये एलसीएम जो लिया, और नीचे क्या लिखा है tan theta minus sec theta plus one, इस पूरे का होल स्क्वायर। सो देखना बच्चे, ये तो कैंसिल हो गया, ऊपर नीचे सेम था। अब मैम आंसर जो है ना वो साइन कॉस में है, सो साइन कॉस में तोड़ दो, क्या करोगे, one upon cos theta, one upon sine upon cos, cos ऊपर चला गया, स्क्वायर है, वन माइनस साइन थीटा का होल स्क्वायर। क्या इस चीज को one minus sine square theta कह सकते हो? A square minus B square, A plus B, A minus B, so one plus sine theta upon one minus sine theta. कौन सा ऑप्शन आ गया बच्चे लोगों? बी। समझ में आया? So give me the sign of thumbs up. समझ में आया? So give me the sign of thumbs up. कोशिश कर रहे हैं एक एक क्वेश्चन आपके साथ कवर हो जाए, और जो डलनेस हो रही है उस पर ना जाना, क्योंकि हमारे यहाँ लाइट नहीं आ रही है, तो फैन वैन ऑफ करके इस समय लाइट्स ऑफ करके तुम्हारी क्लास ली जा रही है कि ब्रेक ना लगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, इसी तरह का देखते हैं कौन सही आंसर देगा मुझे। इसको मैं सॉल्व नहीं करूंगी, इसका डायरेक्ट आंसर टिक करूंगी। टाइम स्टार्ट्स। इसको मैं सॉल्व नहीं करूंगी, इसका डायरेक्ट आंसर टिक करेंगे जल्दी से। कौन आंसर देगा मुझे इस क्वेश्चन का? फटाफट से, हरी अप, जल्दी से दीजिएगा आंसर। चले भाई, समय रुक जाता है। अरे मैम अभी तो शॉर्ट ट्रिक बताइए, सेम उसी फॉर्मेट पे जाइए कि जो ये आ रहा है ना कॉसेक माइनस कॉट, इसमें मैम ये रिवर्स आ रहा है, तो एक काम करो ऊपर वाला एज इट इज ही रहने दो, जो अपॉन में है कॉट प्लस कॉसेक या कॉसेक प्लस कॉट, इसको one upon cosec theta minus cot theta लिखिए, साथ में माइनस वन। एलसीएम लेंगे मैम तो ये जो है ये तो पलट के ऊपर पहुंच गया cosec theta minus cot theta. जब एलसीएम लेंगे, यहां लिख रही हूं, ये one minus cosec theta plus cot theta आएगा, सेम ऊपर वाले की तरह है, कट जाएगा, यानी आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन बी। काफी सारे बच्चों ने सेम आंसर दिया है, यस और नो? रोहन कह रहा है मैम मैं सारे सही दे रहा हूं, बहुत बढ़िया यार, और क्या बच्चों की जान लोगे, ये तो रिपीट हो गया क्वेश्चन। चलिए आगे आता है आपके पास एक कंसेप्ट जो हर हाल में हर एक बच्चे को पता होना चाहिए। क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर ली अभी तक, अब आ जाओ कंसेप्ट।
कंसेप्ट क्या कहता है बच्चे, जब आप कहते हो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, क्या कहते हो फंक्शन यानी कि फलन, तो आपको पता है हर फलन का अपना एक डोमेन यानी कि प्रांत होता है और अपनी एक रेंज दैट मीन्स परास होती है कि वो कहां से कहां तक की वैल्यूज ले सकता है। सो, आपके पास ये रिवीजन करा रहे हैं, जो डोमेन होता है प्रांत, साइन एक्स हो या कॉस एक्स हो, हर जगह डिफाइन होता है, हर जगह, क्योंकि आप लोग ग्राफ बना के देखते हैं जब साइन एक्स का तो चलता ही चला जाता है, कॉस एक्स का देखेंगे सो ये भी आपका चलता ही जाता है, यानी साइन एक्स हो या कॉस एक्स हो, इसका डोमेन रियल नंबर सब जगह परिभाषित है। मैक्सिमम कितना जाता है ऊपर प्लस वन, मिनिमम नीचे माइनस वन, सो मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू रेंज माइनस वन से प्लस वन होती है, याद रखना मैक्सिमम मिनिमम में ये बहुत काम आएगा। नेक्स्ट आता है इसके बाद आपका, अगर टेन के लिए बात करें तो आपको पता है टेन नाइंटी डिग्री इनफाइनाइट होता है, इसीलिए इसके डोमेन में सारे रियल नंबर हैं सिवाय पाई बाई टू के टू एन प्लस वन ऑड विषम गुणांकों को छोड़कर। क्या कहा? ऑड विषम गुणांकों को छोड़कर। और रेंज बोले सो टेन नाइंटी प्लस इनफाइनाइट होता है, to ten two seventy minus infinite, so सारे रियल नंबर है या ये कह दो, ठीक है। अब कॉट पे आ जाओ, कॉट में कॉट जीरो इनफाइनाइट होता है, कॉट पाई इनफाइनाइट होता है, यानी इसका डोमेन सारे रियल नंबर सिवाय पाई के मल्टीपल को छोड़कर, और रेंज इसकी भी सारे रियल नंबर कुछ भी आ सकता है। सेक और कॉसेक क्योंकि साइन कॉस के उल्टे होते हैं, सेक और कॉसेक, देखो सेक किसका रिवर्स है, कॉस का, कॉसेक किसका रिवर्स है, साइन का। तो सेक का जब डोमेन पूछेगा सारे रियल नंबर सिवाय पाई बाई टू का ऑड मल्टीपल, क्योंकि सेक 90 डिग्री पर इनफाइनाइट होता है और कॉसेक पाई पर या जीरो पर इनफाइनाइट है, सो सारे रियल नंबर सिवाय पाई के मल्टीपल। अब बात आती है रेंज, तो साइन कॉस के उल्टे हैं, यानी सारे रियल नंबर होते हैं, लेकिन जो बीच में पोर्शन दिख रहा है ना माइनस वन से प्लस वन, उसको छोड़कर, उसको छोड़कर। सो अगर ये टेबल रिवाइज हो गई हो तो लिख दीजिए यस, ताकि मैं आगे बढ़ूं नेक्स्ट पर। अगर ये टेबल रिवाइज है तो जल्दी से यस लिखो, जल्दी से यस लिखिए। कंटेंट तो भाई साहब बढ़िया है ही है, कंटेंट तो भाई साहब गजब है ही है। रीजन इज दैट कि कुछ भी चीज मुझे नहीं छोड़नी है आपकी, कुछ भी चीज नहीं छोड़नी है आपकी।
अब बात आती है इसमें आपके पास एक ये टेबल जहां पर आपको ये दिख रहे हैं क्या कि इनका जो वैल्यूज हैं वो क्या क्या हैं। सो, जहां तक आप सब लोगों को पता है पहले वो रिकॉल कर लेते हैं। साइन जीरो जीरो होता है, sine thirty one by two, sine forty five one by root two, sine sixty root three by two, sine ninety one. यहां तक पता है, आगे नहीं भी पता तो हम बना लेंगे। कॉस थीटा इसका उल्टा होता है, देख लीजिए। साइन की वैल्यू बढ़ती जा रही है, साइन इंक्रीजिंग फंक्शन है, साइन की वैल्यू बढ़ती जा रही है। साइन कैसा फंक्शन है? इंक्रीजिंग, बढ़ रहा है। कॉस की वैल्यू घटती जा रही है, कैसा फंक्शन है? डिक्रीजिंग। कैसा फंक्शन है बच्चे? डिक्रीजिंग। ये भी ध्यान रखिएगा, ठीक है, ये भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट आती है बात आपकी क्या कि ma'am tan theta, tan theta zero, tan ten zero पे zero, tan thirty one by root three, forty five पे वन, सिक्सटी पे रूट थ्री, नाइनटी पे इनफाइनाइट, यानी टेन भी बढ़ता जा रहा है, इंक्रीजिंग फंक्शन। कॉट इसका उल्टा है, डिक्रीजिंग फंक्शन। सो ये वैल्यूज याद होनी चाहिए। अब बात आती है क्या सेक के लिए कि सेक थीटा जो होता है, सेक जीरो पे वन, सेक थर्टी पे two by root three, sec forty five पे one point four one four, sec sixty two और सेक नाइनटी इनफाइनाइट बाई वन, one point four one four, इधर टू इधर इनफाइनाइट। सो सेक भी कैसा फंक्शन दिख रहा है आपको? इंक्रीजिंग। कैसा फंक्शन दिख रहा है? इंक्रीजिंग। और इधर ये डिक्रीजिंग। ध्यान रहेगा सभी को, जल्दी से बोलो यस और नो, जल्दी से बोल दीजिए एक बार, वेट कर रहे हैं आपके कमेंट्स का। यस और नो जल्दी से बोलो फटाफट से। कमेंट सबके मुझे दिखाई दिख रहे हैं, यस दिखना चाहिए सभी का, थम्स अप। मेन जो ध्यान रखना है वो किस बात का? इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग का। और सभी लोग जितने भी नए हैं, अगर चाहते हैं कि पंद्रह अगले जितने भी दिन आपके बच रहे हैं हर एक चैप्टर, क्योंकि मैं वेटेज के हिसाब से चैप्टर उठा रही हूँ जिससे एग्जाम में मस्ट क्वेश्चन आते हैं, तो आप लोगों को ये क्लास मिस नहीं करनी है। हाँ, क्लास के टाइमिंग में उठा पटक हो सकती है, वो आपको भी पता है कि मुझे अनअकैडमी पर भी पढ़ाना है, यहाँ पर भी पढ़ाना है। सो आप सभी लोग इतना कॉपरेट जरूर करिएगा। और आज अनअकैडमी पर इसी का प्रैक्टिस सेशन लगाएंगे डेढ़ से दो घंटे का, रात में नौ बजे। नेक्स्ट आते हैं, देखिएगा नेक्स्ट, ये तो उससे भी अच्छा कॉन्सेप्ट आ गया। क्यों भाई, क्या कहते हो? देखो जरा, दिख रहा है, विजिबल है?
मिनिमम दो क्वेश्चन तो बच्चे आते ही आते हैं ट्रिग्नो पर, ठीक है। देखिएगा कहां से शुरुआत करी है मैंने इसमें आपके साथ, मैंने शुरुआत करी है आपके साथ यहां से। अच्छा ऐसे दिखाई नहीं देगा क्या कि भाई एंगल को इधर से नापना शुरू करते हैं, जीरो डिग्री से नब्बे डिग्री पाई बाई टू तक जाते हैं, इधर चले गए एक सौ अस्सी डिग्री पाई तक जाते हैं, इधर पहुंचे दो सौ सत्तर डिग्री यानी थ्री पाई बाई टू, और ऐसे चले तो जीरो डिग्री यानी थ्री सिक्सटी साइकिल पूरी, और उसके बाद फिर रिपीटेशन। तो जो पहला वाला क्वाड्रेंट है उसमें इस नब्बे से छोटे एंगल या जो रिपीट होके आए तीन सौ साठ से बड़े एंगल, सेकंड वाले में नब्बे से बड़े नाइंटी प्लस थीटा या एक सौ अस्सी से छोटे, तीसरे वाले में एक सौ अस्सी से बड़े या दो सौ सत्तर से छोटे, और फोर्थ क्वाड्रेंट में और आगे बढ़ गए दो सौ सत्तर से बड़े तीन सौ साठ से छोटे, या मैम एंगल ऊपर की तरफ नाप रहे हैं, अगर कभी पीछे की तरफ नापने लगे तो माइनस थीटा हो जाएगा, सो बिल्कुल माइनस थीटा भी फोर्थ में पड़ेगा। अब ये सबको पता है रूल, कौन सा rule? A S T C, A S T C, यानी जो पहला क्वाड्रेंट है उसमें sine, cos, tan, cot, sec, cosec सारे प्लस, सेकंड वाले में केवल साइन और उसका उल्टा कॉसेक प्लस, बाकी सब नेगेटिव होते हैं। थर्ड वाले में टी फॉर टेन और कॉट प्लस, बाकी सारे नेगेटिव होते हैं। और फोर्थ वाले में कॉस और उसका उल्टा सेक प्लस, बाकी सारे नेगेटिव होते हैं। चलें आगे, जल्दी से चलें आगे। ये सारा आपको पीडीएफ में मिल जाएगा, सो पीडीएफ जरूर जरूर से आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। और इसी टेबल को और एलोबरेट करके यहाँ लिखा है, जिसे आपको पीडीएफ में पढ़ना है, मैं नहीं पढ़ा रही यहाँ, ये पीडीएफ में पढ़ना है, ठीक है। जो ध्यान रखने वाली बात है वो ये कि मैम जो 90 डिग्री प्लस थीटा या माइनस थीटा है और जो 270 डिग्री प्लस थीटा या माइनस थीटा है, इनके बारे में कुछ विशेष टिप्पणी देना चाहेंगे आप लोग? जल्दी से बताइए, इनके बारे में कुछ विशेष टिप्पणी कहना चाहेंगे आप कि यस मैम इसमें यह भी ध्यान रखना होता है। क्या बात है भाई, विशेष टिप्पणी आई नहीं इसके बारे में। यस मैम, कि ये जो होते हैं ना मैम, ये चेंज हो जाते हैं। कैसे चेंज होते हैं? साइन वाला कॉस में चेंज होता है, कॉस वाला साइन में, टेन चेंज होता है कॉट में, कॉट चेंज होता है टेन में, सेक चेंज होता है कॉसेक में, एंड कॉसेक चेंज होता है सेक में। सो ये आपको ध्यान रखना होगा। आगे चलते हैं बच्चे, अब इस पर बेस्ड क्वेश्चन देखते हैं कितने लोग रिकॉल कर रहे हैं। भाई ये मैराथन क्या चल रहा है आपका, रिवीजन ही तो चल रहा है। जो कंसेप्ट्स आपने पढ़े हैं अगर वो भूल चुके हैं तो रिवाइज हो जाएं। ये वो क्लास नहीं चल रही कि किसी को नहीं आता तो मैं यहाँ बैठ के बीस मिनट उसे समझाऊंगी, नहीं। क्या करना है आपको, रिकॉल करना है। सो आपका इस क्वेश्चन का समय शुरू।
बच्चे कह रहे हैं मैम कल से वाइट स्क्रीन रखिएगा पूरा, कलर लिखने में प्रॉब्लम आ रही है।
ठीक है, कल से वाइट कर लेंगे। ठीक है, जैसे बताओगे वैसे चलता रहेगा। टाइम रोक देते हैं यहाँ पर। मैम देखिए, इसने सबसे पहले सबसे जरूरी बात दी है कि जो आपका ये है ना, ये सेकंड क्वाड्रेंट में है। सेकंड क्वाड्रेंट में ध्यान रखना मैम, केवल साइन प्लस में होता है या उसका उल्टा कॉसेक, बाकी सब माइनस। सो मैम यहाँ पे one plus sine, one sine plus ही रहेगा, लेकिन cos minus minus plus minus. Ma'am ये कॉट में दिया है, कॉट में दिया है, इसका मतलब क्या दिया है मैम, बेस बारह है, परपेंडिकुलर पांच है, सो हाइपोटेनियस तेरह है। पुट कर दो सारी चीजें भाई यहाँ पर। साइन थीटा परपेंडिकुलर अपॉन में base, cos theta perpendicular upon hypotenuse, इधर भी हो जाएगा साइन पांच बटे तेरह, बारह बटे तेरह। कर लो इसकी गुणा भाग कितना आएगा, बोल दो कितना आंसर आ रहा है, जल्दी से बोल दो कितना आंसर आ रहा है भाई, फटाफट से बोल दो यार, इसको भी सॉल्व करवाओगे क्या। तेरह एलसीएम, ऊपर तेरह प्लस पांच सत्रह, नीचे आ जाएगा तेरह माइनस, सो ऊपर आ जाएगा तीस, नीचे आ जाएगा माइनस चार। चेक कर लो, माइनस पंद्रह बटे दो, ऑप्शन सी। क्या है आंसर? Option C. आगे बढ़िए नेक्स्ट, देखें कौन आंसर देता है इसका, जल्दी से आंसर दीजिए। चलो टाइम नहीं दे रहे अब, तुम आंसर कमेंट्स में लिखो फटाफट से। सर पोल रहने दो, थोड़ा सा
रीजन
टाइम लगेगा पोल में बच्चों के क्वेश्चन निपटाने। क्या कहते हो भाई? चलो आप ही लोग बताओ क्या कहते हो, पोल लूं या बिना पोल के करवाऊं?
सही चल रहा है
पोल लें या बिना पोल के करवाएं, क्या कहते हो भाई बताओ।
पूरी क्लास नहीं हो पाएगी,
सौ क्वेश्चन कराने सर, अभी हम आए अट्ठाईस पर।
लाइट की प्रॉब्लम है मैम,
अच्छा हमारी तरफ से
कैसे करेंगे? सब बंद हो चुका है इस समय पर, सिर्फ आपकी ये लाइटें जल रही हैं और सेटअप चल रहा है बस।
पोल चल रहा है,
हाँ
टाइम मत रखो, पोल ले लो। अच्छा ठीक है, टाइम नहीं रखते, पोल ले लेते हैं। वेरी गुड भाई, स्टार्ट करते हैं इस क्वेश्चन को।
मैम यहाँ पर इस क्वेश्चन में ना इसने हमसे कहा है, क्या कहा है मैम कि आपका जो ये है क्वाड्रेंट, देखो जरा कौन सा दिया है, 90 से 180 का मतलब है सेकंड क्वाड्रेंट दिया है मैम, बिल्कुल सही बात है। और सेकंड क्वाड्रेंट दिया है तो भैया आपका जो सेक है माइनस में होगा, जो आपका कॉट है वो भी माइनस में होगा। साइन दिया है यानी परपेंडिकुलर 3 है, हाइपोटेनियस 5 है, तो बेस कितना हो गया 4। यहां पर सेक है हाइपोटेनियस अपॉन में बेस, इधर कॉट है सो बेस अपॉन में परपेंडिकुलर, ये कैंसिल हो गया, माइनस का पांच बटे दो प्लस का चार, कितना आ गया आंसर तीन बटे दो, ऑप्शन बी। क्या है आंसर बच्चे? ऑप्शन बी। ठीक है, रूथलेस बोल रहा है इतना हार्ड नहीं आता एग्जाम में, आप बहुत हार्ड पढ़ाते हो। क्या जवाब दो इसे? ये इसे हार्ड लग रहा है बच्चों, तुम खुद ही दे दो इसे जवाब अपने आप। इसका मतलब इसने अभी देखा ही नहीं है चित्रा मैम पढ़ाती क्या है। अभी पर्टिकुलर एक्स ग्रुप के एग्जाम से पढ़ा रही हूं इसलिए लेवल ये चल रहा है, ठीक है। और एक्चुअली जब पढ़ाती हूँ, अगर तुम्हें ये हार्ड लग रहा है ना तो फिर मान के चलो इसका बाप पढ़ाती हूं मैं, अगर तुम्हें ये हार्ड लग रहा है तो पेपर आएगा यही, अब पता चला हार्ड पढ़ा दिए हैं। आइएगा नेक्स्ट, अगर अल्फा सेकंड क्वाड्रेंट में है, अगर अल्फा सेकंड क्वाड्रेंट में है, द्वितीय चतुर्थांश में है, तो बताइए इसका वैल्यू क्या होगा? फोड़ दीजिए सारे के सारे।
पचास पे ब्रेक लेना पड़ेगा। लाइट ही नहीं आ रही, समझ नहीं आई बात, क्या मसला है।
बिल्कुल आकाश सही कह रहा है, आकाश ऑफलाइन बैच का बच्चा है, कह रहा है मैम ये कोचिंग आ गया तो ये तो बावला ही हो जाएगा। चलो सेकेंड क्वाड्रेंट है, प्लस माइनस बाद में देखेंगे, एलसीएम लीजिए, ऊपर one minus sine alpha minus one minus sine alpha upon में one minus sine square alpha, लेकिन अंडर रूट है तो कॉस, यहां पर वन से वन कट गया, कितना माइनस का twice of tan alpha. Ma'am उसने ना सेकेंड क्वाड्रेंट दिया है, सेकेंड में तो टेन अपने आप में ही माइनस होता है, सो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, यानी आंसर कितना टू टेन अल्फा। क्या दोगे आंसर? ऑप्शन बी। क्या देंगे आंसर? Option B. Unacademy पर क्लासेस कैसे ले उसके लिए मैं बता दूंगी, मैं बता दूंगी जस्ट अभी आ जाओ जरा। अब की बार अल्फा पाई से थ्री पाई बाई टू के बीच में है, पूछता है वैल्यू बताइए, दीजिएगा आंसर, दीजिएगा आंसर कितना होना चाहिए जल्दी से। सेम उसी पैटर्न पे है लेकिन क्वाड्रेंट क्या दे दिया इसने, क्वाड्रेंट थर्ड, ठीक है।
मेजॉरिटी ऑप्शन बी दे रहे हैं। ओके, करना शुरू करें सॉल्व।
पोल के लिए टाइम ही नहीं दे रहे हम बच्चे, फिर कैसे करें?
बच्चों ने ही लिखा है कि मैम आप पोल तो दो लेकिन इधर टाइम मत दो, उससे परेशानी हो रही है। आप मुझे वहां से बता दिया करें ना कि आप कर लीजिए।
एक मिनट में तो समय थोड़ा सा तो खींचो हो जाए।
एक मिनट, एक क्वेश्चन, सौ क्वेश्चन। <laughs> चलिए भाई सॉल्व करना शुरू करते हैं। देखिएगा जरा, यहां पर पाई से three pi by two third quadrant है। थर्ड क्वाड्रेंट में पहले इसे सॉल्व कर लीजिए। ऊपर one plus cos alpha, one minus cos alpha, upon में साइन अल्फा आ जाएगा। ये कैंसिल हो गया, टू कॉसेक अल्फा। लेकिन मैम थर्ड क्वाड्रेंट है जिसमें ये नेगेटिव होता है, सो आंसर क्या आएगा? Option B. क्या आंसर आएगा? Option B. क्या है आंसर? Option B. ठीक है बच्चे, वेरी गुड, शाबाश। आइएगा नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं और देखते हैं कितना आप लोग चलते हैं अच्छे तरीके से। अगर थीटा 11 पाई बाई थ्री है तो cos theta minus sine theta कितना होगा? अगर थीटा 11 पाई बाई थ्री है तो cos theta minus sine theta कितना होगा? क्या कहते हैं ये, कितना होगा? चलो भाई 30 सेकंड का समय दे देते हैं, करिएगा शुरू, 30 सेकंड का समय देते हैं।
क्लास रोकनी पड़ेगी तीन बजे तक के लिए बता रहे हैं, कट है। लेकिन ये है लास्ट मोमेंट तक भी लाइट आ जाए तो।
चलिए भाई देखिएगा क्वेश्चन कैसे किया जाएगा। मैम यहाँ पर इसने 11 पाई बाई थ्री दिया है। 11 पाई बाई थ्री को क्या हम यहाँ पर 11 3 फोर होता है 12, सो 12 पाई माइनस पाई बाई थ्री कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं यहाँ पर? 4 पाई माइनस में pi by three. Ma'am 4 pi घुमा के लाओगे यहां पड़ेगा फोर्थ क्वाड्रेंट, जहां पर अब देखना है प्लस माइनस। सो मैम जो कॉज आएगा वो तो हमारे पास होगा कैसा बच्चे, प्लस फोर्थ क्वाड्रेंट में, लेकिन जो साइन आएगा वो कैसा होगा, minus. So cos pi by three minus minus plus sine pi by three, cos sixty one by two and sine sixty root three by two. So कौन सा आंसर मिल गया? Option A. क्या मिल गया आंसर आप लोगों को? ऑप्शन ए। ठीक है, क्वाड्रेंट का हिसाब यहां पर देखना था।
बना चल रहा है।
बच्चे देखो, इसी का सेशन मैं आज ही कंटिन्यू करूंगी आपके साथ टेलीग्राम वगैरह पर।
वेट करिए, मैं नीचे से इन्वर्टर बदलता हूँ।
जाओ आप बदल के आओ,
एक बार बोल दीजिए कि थोड़ी सी देर के लिए क्लास ब्रेक नहीं, क्लास रुकेगी।
थोड़ी सी देर का ब्रेक ले रहे हैं आप लोग, क्लास रुकेगी, ब्रेक नहीं है, क्लास रुकेगी थोड़ी सी देर के लिए। हमारे उधर लाइट का थोड़ा सा आज प्रॉब्लम है, कट आपको दिख रहा होगा मुझे देख कर ही, है ना। सो बिना फैन वगैरह के सब चला रहे हैं। दो मिनट का ब्रेक लीजिए बस। ब्रेक भी क्या है, वो सर नीचे गए हैं, अभी इन्वर्टर बीप दे रहा है, देख रहे हैं क्या प्रॉब्लम है। एनडीए में कैसे लेवल के क्वेश्चन आते हैं, बढ़िया लेवल के क्वेश्चन आते हैं। एनडीए में भी कराएंगे यार, मैराथन कराएंगे, मैराथन एनडीए में भी। वैसे है कैसा, क्या लगा, पोल लेना चाहिए या नहीं? जल्दी बोलो, पोल लेना चाहिए ना? पोल से मजा आ रहा है ना? पोल राइट रॉन्ग नहीं बता रहा है मैम। बिल्कुल मोहित,
घूम गया भैया,
क्या
आ गई कनेक्टिविटी। मैं थोड़ा स्क्रीन से टच हो गया मैं। उधर से बोर्ड को ठीक कर दो एक बार। आ गया, करिए शुरू।
चलिए भाई देखिएगा, सभी लोग देखिएगा, आ चुका है क्या? एवरीथिंग इज क्लियर? फटाफट से देखो, आ चुका है क्या? यस और नो में जवाब दीजिए। अभी आ चुका है, एवरीथिंग इज क्लियर और नॉट? यस यस यस, आला रे आला, बिल्कुल आला रे आला, बिल्कुल बच्चे बिल्कुल, हम ही लोग हैं यहाँ पर, आप लोग हैं मिलकर। आज हमें पता नहीं था एक्चुअली हमारी लोकेलिटी में आज लाइट का कट है, सुबह आठ बजे से है ही नहीं, तीन बजे आएगी। सुबह सब घर में <laughs> कुछ भी नहीं चल रहा है, एक ये बोर्ड और एक ये चल रहा है, सब गर्मी में है इस समय पर। खैर यही मेहनत है जो आपको भी और हमें भी दोनों को आगे ले जाएगी। तो चलते हैं हम लोग आगे की तरफ। एक बार शेयर कर देना कि यस क्लास स्टार्ट हो चुकी है। मैम टू डी थ्री डी के मैराथन की तरह बाकी भी कराना बहुत बेनिफिट। बिल्कुल यार, सारे कराएंगे, सारे कराएंगे, बेफिक्र रहिए, सारे कराएंगे चैप्टर, बेफिक्र रहो। अब फिर आता है आगे आपके पास ये एक रिजल्ट। ये वो रिजल्ट हैं जिनसे एग्जाम में आपके डायरेक्टली क्वेश्चन बनते हैं। कौन से रिजल्ट हैं जिनसे एग्जाम में आपके ये डायरेक्टली रिजल्ट्स बनते हैं? कैसे बनते हैं रिजल्ट्स, उनके लिए मुझे आपको एक बार ले जाना पड़ेगा इस तरफ। देखो जरा, अभी आपने क्वाड्रेंट्स पढ़े, क्वाड्रेंट्स के अंदर आपने पढ़ा था कि जो tan 90 डिग्री माइनस थीटा होता है वो कितना होता है, कॉट थीटा, यस और नो। और आपको पता है टेन थीटा कॉट थीटा जहां भी लिखे हैं साथ साथ कैंसिल करके वन दे देंगे। तो यही आपका रूल है कि जहां पर भी टेन में या जहां पर भी कॉट में दो एंगल्स आपके मल्टीप्लाई में आ रहे हैं, किसमें कहा, टेन में या कॉट में दो एंगल मल्टीप्लाई में आ रहे हैं और उन आने वाले एंगल का जोड़ क्या है बच्चे, 90 डिग्री है। कितना है जोड़, 90 डिग्री है। तो पक्की बात है वो दोनों एक दूसरे को कैंसिल करेंगे और आंसर क्या देंगे आपको, ये वन। क्या देंगे आंसर ये आपको, वन, अगर वो एक दूसरे को कैंसिल कर रहे हैं। इसी तरह से अगर साइन कॉस में बात करें तो आपको पता होना चाहिए कि जो साइन 90 डिग्री माइनस थीटा होता है उसको हम लोग कॉस थीटा कहते हैं और हमारे पास sine square theta plus cos square theta one होता है। तो क्या बनी आइडेंटिटी कि कहीं भी अगर साइन स्क्वायर थीटा या sine square 90 degree minus theta है तो भी वैल्यू वन होगी। इसी तरह से cos square theta cos square 90 degree minus theta है तो भी वैल्यू क्या होगी, वन होगी। यस और नो? क्या मतलब कि जब भी साइन कॉस में स्क्वायर में एडिशन आएगा, कैसा एडिशन आएगा कि जो ये एंगल है इनका जोड़ 90 आ रहा है, सो वैल्यू कितनी हो जाएगी, वन हो जाएगी। कितनी हो जाएगी बच्चे वैल्यू, वन हो जाएगी। अब देखो जरा इस पर बेस्ड, इस पर बेस देखते हैं तो हमने कहा यहाँ पे कि अगर हमारे पास कभी भी राइट एंगल्ड ट्रायंगल है, समकोण त्रिभुज है, मान लो ए बी सी समकोण है तो एक कोण तो 90 डिग्री होगा ही होगा, यानी अगर हम साइन स्क्वायर बी देखें तो वन होगा, लेकिन जो बाकी के दोनों कोण बचे उनका जोड़ 90 डिग्री होगा। सो कहीं ना कहीं अगर sine square A plus sine square C बोला जाए सो कितना हो जाएगा ये वन। तो इसीलिए रिजल्ट बना के आपके सामने लिख दिया है कि अगर राइट एंगल ट्रायंगल है, समकोण त्रिभुज है, तो sine square A plus sine square B sine square B two होता है, जबकि cos square A cos square B cos square C हमेशा वन होगा। इधर टू नहीं होगा, क्यों? क्योंकि कॉस स्क्वायर अगर बी निकालोगे, बी को 90 डिग्री ले रहे हो तो ये तो जीरो होगा ना, क्या बचेगा केवल cos square A plus cos square C बराबर वन। ठीक है, क्या हो जाएगा cos square A plus cos square C बराबर वन। मुकुल तिवारी कह रहा है जनरेटर मंगा लो। बेटा कितने जनरेटर मंगा लें हैं भाई, ऑफिस में है सारे के सारे, घर पे नहीं है, और कोविड में इतना है नहीं कि हम लोग वहां जा पाते या कर पाते। ठीक है, तो चलें आगे, इतना कंसेप्ट क्लियर।
जो लोग चले गए हैं उन तक जरा क्लास को शेयर कर दीजिए। मैम आप गायब नहीं, हम गायब नहीं है, हम यहीं पर हैं। तो देखिएगा इसी में क्या बनता है आपके पास क्वेश्चन। देखें जरा कितने लोग हमें यहाँ आंसर देना शुरू करते हैं एंड समय बिल्कुल शुरू कर देते हैं आपका। वन टू थ्री गो, बिल्कुल गो दीजिए आंसर। कितने लोग देंगे इसका आंसर हमें फटाफट से? उम्मीद करते हैं सारे के सारे सही आंसर देंगे यहाँ पर। उम्मीद करते हैं सारे के सारे सही आंसर देंगे यहाँ पर। पोलिंग के थ्रू दीजिएगा। बेटा अनअकैडमी पर क्लास कैसे लें आप पूछ रहे हैं, उसका भी हम बता देंगे, या आप हमें कॉल कर लीजिएगा। फिलहाल अभी जिस चीज के लिए आप और हम यहाँ मेहनत कर रहे हैं वो थोड़ा सा सक्सेसफुल हो जाए। क्या क्वेश्चन की प्रैक्टिस। सो यस, समय फिनिश। क्या करेंगे मैम, इधर देखिए ध्यान से, टेन फोर्टी फाइव वन होता है, फिफ्टीन और सेवेंटी फाइव को जोड़ेंगे तो नाइन्टी आता है। इसका मतलब मैम ये दोनों एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे। ट्वेंटी फाइव और सिक्सटी फाइव को जोड़ेंगे नाइन्टी वन। सो कितना आंसर हो गया? ऑप्शन डी। क्या हो जाएगा आंसर? Option D. लड्डू था, सभी ने खा लिया होगा। अगला क्वेश्चन नेक्स्ट थर्टी थ्री, एक्स ग्रुप में मस्ट है यार, सीरीज वाला क्वेश्चन, ऐसा हो नहीं सकता एक्स ग्रुप का पेपर बने और ये क्वेश्चन ना आए। उम्मीद करती हूँ, उम्मीद करती हूँ हंड्रेड परसेंट आंसर आएगा इस क्वेश्चन का। दीजिए आंसर, उम्मीद करते हैं हंड्रेड परसेंट आंसर आएगा। यस, वेरी पॉपुलर क्वेश्चन है, फेमस क्वेश्चन है ये, हो ही नहीं सकता आप डिफेंस के बच्चे और इस क्वेश्चन को छोड़ दें। और मजे की बात, पोल में आप देखेंगे कितने नलायक नमूने ऐसे हैं जो इसको भी गलत कर रहे हैं। आप भी देख लेना आपका कंपटीशन किन बच्चों के साथ है, आप सब लोग भी देखिएगा किन बच्चों के साथ कंपटीशन है आपका। हंड्रेड परसेंट रिजल्ट आना चाहिए इस क्वेश्चन का। तो चलिए भाई, अब आपका समय होने वाला है समाप्त। मैम कॉज में तो ऐसा कुछ होता नहीं, कैंसिल कर दे। मैम वन से जा रहे हैं, वन एट्टी तक जा रहे हैं, तो बीच में कहीं ना कहीं नाइन्टी डिग्री भी तो आएगा। कॉस नाइन्टी जीरो होता है, सब कुछ मल्टीप्लाई में है, मल्टीप्लाई में everything will be zero. Answer is C. क्या हो जाएगा आंसर? सी। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, थर्टी फोर क्वेश्चन। ये भी बड़ा ही पेट क्वेश्चन है सीरीज का, है ना, जाना माना पहचाना क्वेश्चन, देखा हुआ क्वेश्चन। सो बढ़े इसके पोल पर, करें समय की शुरुआत। वन टू थ्री गो।
लाइक शेयर।
बच्चे लोगों दोबारा से वीडियो को आप शेयर जरूर कर दीजिएगा, दोबारा से आप सभी लोग वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। और पोलिंग में ज्यादा से ज्यादा लोग पार्टिसिपेट लीजिए। जाट मिस्टर सचिन, कोशिश तो की जा रही है कि यहाँ भी आपका राइट रॉन्ग वाला फीचर आ जाए, देखते हैं। बच्चे कह रहे हैं पोल में और मजा आ जाता अगर किसी तरह से पता चल जाता राइट रॉन्ग क्या है। देखते हैं उस तरफ भी आगाज, बिल्कुल आगाज हो गया है ना। तो चलिए भाई समय रोकें। मैम यहां तो समझ में नहीं आ रहा। बच्चे यहां देखो 10 20 30 10 10 10 का गैप है। अगर आप लोग थोड़ा बहुत रिवाइज करें, जब हमने डिटेल पढ़ाया है, साइन का ग्राफ ये आता है 10 20 30 40 50 60 70 80 90, कुछ कुछ ऐसे ही चलते हो 180 तक, भाई 90 यहाँ हो जाता है। उसके बाद इधर चले गए तो ये कितना आ गया 360। मैम यानी जितनी वैल्यू 180 तक ऊपर आएंगी उतनी ही वैल्यू नीचे है। अगर ऊपर की प्लस है तो नीचे की क्या है माइनस, यानी कितना आंसर जीरो, ऑप्शन ए था ना। बढ़िया सा लड्डू, क्या है आंसर ऑप्शन ए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगर ए बी सी डी, अगर ए बी सी डी कोई साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है, साइक्लिक मतलब चक्रीय चतुर्भुज, जिन बच्चों को नहीं पता चक्रीय चतुर्भुज तो बता देते हैं कि एक ऐसा चतुर्भुज क्वाड्रिलेटरल जो सर्कल के अंदर बन रहा है, ठीक है। तो ये कहता है इसकी वैल्यू कितनी होगी। समय शुरू। कोशिश करो आप सारे के सारे लोग ज्यादा से ज्यादा पोलिंग के थ्रू आंसर दें।
चलो कोई बात नहीं, मेहनत है।
हवा कर लो इसकी बंद ना।
पेन लगाए मैंने इसीलिए।
हाँ जी भाई बहुत अच्छे। चलिए भाई समय की रोक देते हैं। मैम जो इसने साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल बोला ना, ये ए बी सी डी ये बोला ही इसलिए है क्योंकि साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल में जो आमने सामने के एंगल है उनका जोड़ 180 होता है, और अगर इनका जोड़ 180 है मैम तो देखो क्या क्वेश्चन बढ़िया घुमा दिया कि जो ये है इसे 180 माइनस ए, इसको 180 माइनस सी लिखेंगे, 180 माइनस थीटा माइनस कॉस थीटा होता है, कॉस ए प्लस कॉस ये बी है, सॉरी बी हो गया, इधर ये कैंसिल हो गया, सो के कितना आ गया माइनस वन, ऑप्शन बी। क्या है आंसर ऑप्शन बी। कुछ बच्चे ऑप्शन ए टिक कर रहे हैं। बच्चे 35 क्वेश्चन का ऑप्शन बी है। क्या है answer option B. Next question, सेम उसी तरह का है, अब नहीं बताऊंगी इसे। फिर से इसने कहा साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल चक्रीय चतुर्भुज है, फिर से कहा साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल चक्रीय चतुर्भुज है। दीजिए आंसर, दीजिएगा आंसर, ठीक है, स्टार्ट। कुछ बच्चे कह रहे हैं क्या कि पोल नहीं आ रहा, कोई बात नहीं, आप कमेंट्स में आंसर लिख लो। मेन है क्वेश्चन को अटेम्प्ट करो, मेन है क्वेश्चन को अटेम्प्ट करो। नकल को भी अकल चाहिए होती है, तो ये क्वेश्चन वही है जो जस्ट अभी अभी हमने आपको बताया है क्या कि कैसे इस क्वेश्चन को किया जाएगा। तो समय रोक देते हैं। मैम साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है, अभी तो आप बोले थे कि आमने सामने ए प्लस सी पाई होगा और आमने सामने बी प्लस डी भी पाई होगा। सो मैम ये जो आ रहा है ना नब्बे वगैरह, इसे पहले बदल दो। 180 प्लस थीटा कितना हो जाएगा ये आपके पास मैम, माइनस में कॉस ए, माइनस में कॉस बी, माइनस में cos C, minus cos D. पिछला ही क्वेश्चन तो बन गया, माइनस कॉमन ले लें तो मैम ये तो सारे कैंसिल कर देंगे एक दूसरे को, कितना आंसर हो जाएगा जीरो, ऑप्शन ए। क्या हो जाएगा बच्चे आंसर? जीरो, ऑप्शन ए। ठीक है, सेम अभी करा है ऐसा क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन, उम्मीद करती हूं सारे फोड़ेंगे इस क्वेश्चन को, दीजिए आंसर। उम्मीद करते हैं सारे फोड़ेंगे इसको।
आज नहीं समझ रहे, यूएसबी ये बंद हो रहा है सुबह जो बोला गया हल्का हल्का नीचे हो जाता है बीच में।
चलिए भाई टाइम रोक देते हैं। मैम यहां पर हम लोग आते हैं तो देखिएगा जरा मैम ये जो है पाई बाई फोर वन हो जाएगा। मैम इधर ये जो पाई बाई ट्वेंटी और नाइन पाई बाई ट्वेंटी इसको जब जोड़ेंगे सो ये हमारे पास पाई बाई टू आएगा, ये भी कैंसिल, इसी तरह से ये दोनों भी cancel. So what is the answer? Option B. क्या है आंसर? ऑप्शन बी। ठीक है, नेक्स्ट, नेक्स्ट पर आते हैं, देखें कौन देगा सबसे पहले। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, समय शुरू, समय शुरू, थर्टी एट।
चालीस के बाद ना लेने फिर फिर।
शाबाश, बढ़िया जा रहे हो सारे के सारे, बढ़िया जा रहे हो। इस क्वेश्चन में तो देखते ही फोड़ना है, लेकिन देखना लगभग साढ़े चार सौ तुम बच्चे हो और पोलिंग वाले वही दो सौ लोग आते हैं। पता नहीं क्यों पोल्स इतने बच्चों के फोन में नहीं आ रहा है, ऐसे कैसे हो जाएगा? हाँ मानते हैं पचास बच्चे सौ बच्चों के फोन में नहीं आएगा। अब कोई बोलेगा मैम मेरी स्पीड कम है, मेरा नहीं हो पा रहा, तो भाई स्पीड बढ़ा लो। यहाँ पर टेन थीटा, टेन थीटा का ग्राफ आप सब लोगों को पता होना चाहिए, इस तरह का होता है। ये क्या है, नाइन्टी डिग्री पर, इधर वन एट्टी डिग्री और आगे चलेंगे दो सौ सत्तर डिग्री, तो इस तरह का, यानी जीरो से नाइन्टी तक जितनी वैल्यू ऊपर है प्लस, उतनी ही नाइन्टी से वन एट्टी तक माइनस। तो ये सारी की सारी वैल्यूज एक दूसरे को कैंसिल कर देती हैं। आंसर कितना आ जाता है, जीरो। कितना आ जाता है आंसर, जीरो। ठीक है,
आप ज़्यादा जल्दी करा रहे हो क्वेश्चन। <laughs>
नेक्स्ट,
मजा।
नेक्स्ट आइएगा, next, next question thirty nine, short trick based है। Next question thirty nine short trick based है, इसमें दे देंगे पूरा समय तुम्हें, हो जाओ शुरू
पोल ही नहीं बना पा रहा मैं तो उतने में। <laughs>
जल्दी से, जल्दी से, शॉर्ट ट्रिक है ये। पचास क्वेश्चन पर बंद कर देना मैम। अच्छा जी, फिर कब करेंगे पचास क्वेश्चन के बाद?
पोल बंद कर देंगे चालीस पे।
क्या बात है, बढ़िया। कमेंट्स में आंसर ज्यादा जल्दी दिख रहा है मुझे, कमेंट्स में बहुत सारे बच्चे आंसर दे रहे हैं। सिंह ए के, रवि सैनी, अमन, अनुराग, सोनी, अजीत, बहुत बढ़िया, शाबाश, अच्छा जा रहा है आंसर, थैंक यू समीर। चले भाई, समय होता है पूरा। मैम अभी आपने एक हमें ट्रिक बताई थी, कौन सी ट्रिक बताई थी अभी आपने हमें? आपने हमें कहा था कि जब भी साइन या कॉस में दो एंगल्स का जोड़ नाइन्टी डिग्री होगा तो वो वैल्यू वन आएगी। तो मैम आपने कहा था कि sine square theta plus sine square ninety degree minus theta is equals to one था। यहां पर जो मैम आपने ये क्वेश्चन दिया, इधर देखिए जरा, sine square five as it is है, sine square ten as it is, चलते चले गए साइन स्क्वायर एट्टी फाइव, लेकिन साइन स्क्वायर नाइन्टी वन। मैम जब कंसेप्शनल क्लासेस पढ़ाए हैं वहां भी शॉर्ट ट्रिक बताया है, 85 तक 5 5 का गैप है, टोटल 17 टर्म्स आएंगे और दो दो टर्म मिलकर एक देते हैं, तो आंसर क्या हो जाएगा? इन 17 टर्म्स का आधा और जो लास्ट में 1 है, 8.5 प्लस 1, 9.5 फाइनल आंसर। सो आंसर क्या आएगा बच्चे? Option D. जिन लोगों को ट्रिक नहीं पता वो लोग ध्यान दीजिएगा, ये ट्रिक है आपकी। कौन सी ट्रिक है? डायरेक्टली जो आप लोग जाते हैं। सो, इसी तरह का एक और क्वेश्चन आपके लिए दीजिएगा answer. Question number 40, question number 40, question number 40 and timing बस मैं 30 सेकेंड्स दूंगी। अब मर्जी आपकी, पोल में आंसर दे दो या कमेंट्स में लिख दो। फटाफट से,
इसके बाद पोल नहीं बनाऊंगा,
फटाफट से, जल्दी से।
पोल में सुबह प्रैक्टिस सेशन
पोल केवल मॉर्निंग सेशन में रखते हैं, प्रैक्टिस सेशन में, मॉक में। यहां जब प्रैक्टिस कर रहे हैं यहां नहीं रखेंगे पोल, ठीक है? फटाफट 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 से करो। सेम उसी पैटर्न पर बेस्ड है, सेम सेम उसी पैटर्न पर बेस्ड है। सो, मेरी तरफ से समय होता है फिनिश। देखो जरा मैम, अब की बार साइन स्क्वायर 6, क्या कहा? Sine square 6 degree plus में साइन स्क्वायर 12 डिग्री। मैम आगे चलते चले जाओ, 84 तक आएगा क्योंकि 90 तो 1 हो जाता है, 84 तक 6 6 का गैप है, तो ये मैम कितने टर्म आ रहे हैं? 14 टर्म्स आ रहे हैं। सो आंसर क्या होगा? इन टर्म्स का आधा और जो लास्ट में वैल्यू है। So what is the right answer? Option D. क्या है आंसर आपके पास? 8। क्या है आंसर आपके पास? 8, ऑप्शन डी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पर आते हैं।
लग रही है पोल से बहुत।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन। अब आपका पोल नहीं आएगा, सो थोड़ा स्पीडली कमेंट में आंसर देना, 30 सेकेंड। अब पोल नहीं दे रहे, कमेंट्स में आंसर देना जल्दी जल्दी से, ठीक है, फुल स्पीड में, क्योंकि कंसेप्ट भी कराने हैं अभी, अभी तो बिल्कुल बेसिक चल रहे हैं। बोलो फटाफट से, फटाफट से बोलो, 30 सेकेंड, मजा आना चाहिए, ठीक है, 30 सेकेंड दूंगी पर क्वेश्चन। समय रुक जाता है। देखो भैया क्वाड्रेंट का यूज है, कॉट ए तो यही रहेगा, tan 90 plus theta minus cot theta होता है, tan 180 प्लस थीटा प्लस में ही रहेगा, लेकिन tan 360 फोर्थ क्वाड्रेंट माइनस में होगा। सो ये तो लड्डू से भी छोटा लड्डू आ गया। क्या है आंसर आपके पास? ऑप्शन डी। सभी का डी है, बहुत बढ़िया। अब आएगा ना मजा। मुझे पर्सनली ऐसा लग रहा था पोल में ज्यादा ही डिले हो रही है। Next question, sine square pi by 18, sine square pi by 9, sine square 7 pi by 18, sine square 4 pi by 9। Poll केवल मॉक में रखेंगे जो मॉर्निंग में चलते हैं, ठीक है। फोड़ दो क्वेश्चन को जल्दी से, फटाफट से फोड़ो क्वेश्चन को इसे, वही पैटर्न वही सेम चीज, जल्दी करिए।
जल्दी से जल्दी से, बिल्कुल बढ़िया बढ़िया। तो yes yes yes, answer A भी आ रहा है, बी भी आ रहा है, सी भी आ रहा है, डी भी आ रहा है। ओके, दे दनादन दे दनादन है। रोक देते हैं यहाँ पर हम लोग इसे। देखो मैम सबसे पहले तो ना अपॉन में 18 बना लो सब जगह, ताकि किसी तरह का कोई दिक्कत हो ही ना। सो 2 पाई बाई 18 साइन स्क्वायर 7 पाई बाई 18, यहाँ पर भी बना लीजिए साइन स्क्वायर 8 पाई बाई 18। अब जो ये 8 पाई बाई 18 और पाई बाई 18 आ रहा है, अगर इनको जोड़ा जाए किस किस को, पाई बाई 18 और 8 पाई बाई 18, सो ये तो पाई बाई 2 आ गया। साइन या कॉस में जब भी पाई बाई 2 होता है आंसर 1, और ऐसे ही ये दोनों भी तो 1 दे रहे हैं। सो कितना आंसर हो गया 2, ऑप्शन सी। कितना आंसर हो गया ऑप्शन 2 सी, दे दनादन। और बिल्कुल जैसा कि सर कह रहे हैं, लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहिएगा चैनल को। तो चल जाते हैं अपने आगे अगले कॉन्सेप्ट पर। देखिएगा क्या कहता है अगला कॉन्सेप्ट आपके साथ। अगले कॉन्सेप्ट में है आपके पास कि फॉर्मूले, एक बार रिकॉल कर लीजिए फॉर्मूले एडिशन के, कि दो एंगल जब भी सम या डिफरेंस में होगा तो sine A plus B sine A cos B plus cos A sine B, sine A minus B का sine A cos B minus cos A sine B, cos A plus B का cos A cos B minus sine A sine B, cos A minus B का cos A cos B plus sine A sine B, जो कि आप सब लोगों को फॉर्मूले याद हैं। और थोड़ा बिल्कुल प्रभात आज पूरा रिवाइज हो जाएगा, कोशिश तो मैंने ऐसी करी है यार, एक भी चीज ना छोड़ी जाए, बिल्कुल उसी तरह से आपके नोट्स बनाए गए हैं। आगे चलते हैं नेक्स्ट पर। इसी में फॉर्मूले कुछ और आते हैं किस तरह के, देखो जरा कि अगर कहीं पर आपके पास टेन ए प्लस बी लिखा है, so tan A plus tan B upon one minus tan A tan B, tan A minus B है तो tan A minus tan B upon one plus tan A tan B. जितना मैं बोल रही हूँ ना बच्चे उतना आप भी बोलो साथ साथ में, तभी ये फॉर्मूले रिवाइज हो जाएंगे। Cot A plus B cot A cot B minus one upon cot A plus cot B, cot A minus B cot A cot B plus one upon cot B minus cot A. ठीक है, मोहित गहलोत कह रहा है समझ नहीं आ रहा है कुछ, मत कर क्लास बेटा, नहीं आ रहा सो मत कर, क्योंकि नए बच्चों के लिए तो ये क्लास है ही नहीं। ये क्लास उन बच्चों के लिए जिनका पूरा सिलेबस उनकी तरफ से फिनिश हो चुका है और रेगुलरिटी में उन्हें एक चाहिए टच। यहां पर इस पर बेस्ड दो ये रिजल्ट्स आते हैं जो नीचे मेंशन करे हैं कि कहीं पर भी अगर टेन ए प्लस टेन बी उन्हीं दोनों का जोड़ और मल्टीप्लाई लिखा है सो हमेशा कितना होगा टेन ए प्लस बी। ऐसे ही अगर कहीं पर दो का डिफरेंस आगे उनका भी डिफरेंस और मल्टीप्लाई में है तो कितना होगा टेन ए माइनस बी। मैंने ये प्रूफ भी कराया है, जितने लोगों को क्लियर है give me the sign of thumbs up, give me the sign of thumbs up. क्या करूं फिर, जब कहा है तो कहा है, नहीं तो ठीक है चले।
कल करा लूंगी मैं, ये बुक ले जा, होगा तो मैं फोन करके बता दूंगी। हाँ जी भाई जल्दी से बोलिए, क्लियर है इतना? चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट आता है मैम इन्हीं पर बेस कुछ और ट्रिक। जब मैं क्लासेस में पढ़ाती थी ना, तो पढ़ाते वक्त मैं क्या करती थी कि समझाया, फिर फॉर्मूले बना के दिखाए। बच्चे कहते थे कि क्या मैम इनका हमें कहीं पर कलेक्शन मिल जाएगा। सो यस, ये कलेक्शन आप ही के लिए बनाया गया है। कहीं पर अगर sine theta plus cos theta upon cos theta minus sine theta है, कॉस से ऊपर नीचे डिवाइड करेंगे, so one plus tan theta upon one minus tan theta है। और ध्यान से देखना इधर, वन का मतलब है टेन फोर्टी फाइव ऐसे लिखेंगे, अपॉन में वन का मतलब है टेन फोर्टी फाइव ऐसे लिखेंगे। तो ये किस चीज का फॉर्मूला बन गया, tan A plus B tan forty five plus theta. So पहला शॉर्ट ट्रिक तैयार। और अगर इसी में ma'am cos theta minus sine theta upon cos theta plus sine theta है, तो ये फॉर्मूला बनेगा। बेसिकली है अगर ऊपर प्लस है सो फॉर्मूले में प्लस, ऊपर माइनस तो फॉर्मूले में माइनस। तैयार हुआ पहला चीज? जल्दी बोलिए, तैयार हुआ? बहुत बढ़िया, शाबाश, बिल्कुल शाबाश। सारी चीजें रिकॉल हो जाएंगी अगर कहीं आपके दिमाग में आधी अधूरी भी बसी हुई है तो। यहीं से आपके पास आते हैं प्रोडक्ट का फॉर्मूला। क्या आते हैं बच्चे? प्रोडक्ट का फॉर्मूला। प्रोडक्ट क्या है देखो, साइन ए प्लस बी का फॉर्मूला था sine A cos B plus cos A sine B. Sine A minus B का formula sine A cos B minus cos A sine B. यहां पर ये दोनों कैंसिल हो गए। So ma'am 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 कौन से कैंसिल हुए? ये दोनों, इनको जोड़ दीजिए। So two sine A cos B ही तो निकलेगा। कितना होता है formula? Sine A plus B plus sine A minus B. इसी <laughs> इसी तरह इसी तरह से हंसी क्यों आई बच्चे ये कहेंगे मैम को हंसी क्यों आई है? मैम को हंसी इसलिए आई है क्योंकि बैक हैंड पे सर काम कर रहे हैं। लिटरली आज ऐसा होगा मुझे भी नहीं पता था, लाइट इतना परेशान करेगी। तो सर पूरा पानी पानी हो चुका है पसीने में, और सर अपने ऊपर खुद ही पानी डाल रहे हैं बॉटल से, इसलिए मुझे हंसी आ गई गर्मी की वजह से, है ना। तो चलो जरा two cos A sine B घटा दिया, sine A plus B minus sine A minus B, and two cos A cos B cos A plus B plus cos A minus B. इसी तरह से two sine A sine B cos A minus B minus cos A plus B. ये फॉर्मूले भी तैयार। हमें लिटरली पता नहीं था दिन में लाइट आज इतना प्रॉब्लम करेगी, अगर हमें पता होता हम आज क्लास ना, दिन की ना रख के शाम की ही रखते हैं। तुम्हें अगर वाकई ये कैमरा है नहीं तो मैं दिखाती क्या हालत हो रखी है यहाँ पे।
चलो खैर, मेहनत काम आएगी, है ना। मैम बस करो, आपकी थकान साफ दिख रही है। भैया मेरी थकान दिखेगी ना, पंखा चल रहा है ना एसी चल रहा है, बाहर जो मेन गेट है वहां से धूप भी है, है ना, क्या करें, जब कमिट कर दिया तो कर दिया, फिर तो करवाना ही है जब तक लाइट साथ दे रही है। चलिए खैर, अब फॉर्मूला आता है क्या कि अगर कहीं पर sine A plus B sine A minus B दोनों आ रहे हैं, क्या कहा, sine A plus B sine A minus B दोनों आ रहे हैं, तो इसका फॉर्मूला डायरेक्टली याद रखते हैं। कैसे, दो से मल्टीप्लाई दो से डिवाइड करते हैं, one upon two, two sine A sine B का फॉर्मूला कॉस ए माइनस करेंगे तो ये प्लस हो जाएगा, minus cos A plus B, right ना बच्चों, यही काम करते हो, यस मैम। बी से बी कैंसिल, ए से A cancel, so one upon two ये बनेगा cos two A minus cos two B. और इसके फॉर्मूले तो तुम्हें पता है, इधर टू बी इधर टू ए, इसका formula one minus two sine square B और आगे चलोगे one minus two sine square A. So one से one cancel, formula sine square A minus sine square B. Cos में भी तो तोड़ सकते हैं इन्हें, कितना हो जाएगा cos square B minus cos square A. वहीं पर दूसरी तरफ ध्यान रखना होता है कि अगर मैम कॉस में है, साइन में तो दोनों साइन में या दोनों कॉस में होते हैं, लेकिन कॉस में एक कॉस में और एक साइन में, cos square A minus sine square B या cos square B minus sine square A. और यही बच्चा गड़बड़ करता है, क्या सोचता है कि सीधे cos square A minus cos square B लगा दो, ठीक है। चलें क्या, चलें क्या आगे,
आधा रह गया है। एक सौ दस लाइट हैं, छियासठ पे आ गया।
चलिएगा। इसके बाद बात आती है बच्चे आपके पास कुछ एंगल्स की वैल्यूज जो कि आपको याद होनी ही होनी चाहिए, ठीक है। पूरा बेसिक रिवीजन मैंने बोला है, करवाऊंगी तो करवाऊंगी। देखो साइन पंद्रह बोलिए या साइन पिछहत्तर, आप लोगों ने डिस्क्रिप्टिव करा होगा, 45 माइनस थर्टी या फिर इसको 45 प्लस थर्टी। फॉर्मूला लगाते हैं root three minus one upon two root two. Sine पंद्रह की याद हो गई, अगर कॉस पंद्रह या साइन पिछहत्तर है तो root three plus one upon two root two. Tan पंद्रह या कॉट पिछहत्तर है तो इस क्या करते हैं, साइन अपॉन में कॉस, और अगर इसका कॉन्जुगेट से ऊपर नीचे इनटू कर दें सो नीचे आ जाएगा मैम टू और ऊपर three plus one minus two root three, so कितना हो जाएगा टू माइनस रूट थ्री। इसी तरह से यहां चलें तो टू प्लस रूट थ्री हुआ रिवाइज, जल्दी बोलो हुआ रिवाइज, यस और नो, रिवाइज हुआ या नहीं?
इसी तरह से आगे बढ़ा जाए, सो आगे आपके पास नेक्स्ट वैल्यूज आती हैं, किसकी values, sine 45 and half degree, cos 45 and half degree. कहां से आई हैं वो अभी जब फॉर्मूला पढ़ा देंगे तब बता देंगे। फिलहाल के लिए याद रखना कि जो आपके पास साइन 45 एंड हाफ डिग्री है कितना होता है, one upon two under root two minus root two, और कॉस में one upon two under root two plus root two. याद होना ही होना चाहिए क्योंकि आपके एक्स ग्रुप एग्जाम में कई बार सीधे क्वेश्चन पूछ लेता है, what is the value of cos 22 and half degree. So वहां बैठ के सॉल्व थोड़ी करोगे, याद होगा सो डायरेक्टली टिक करोगे। क्या कहा, याद होगा डायरेक्टली टिक करोगे, ठीक है, बिल्कुल जी बिल्कुल। नेक्स्ट आगे चलते हैं, साइन 18 कॉस 72 कितना, root five minus one upon four. जो साइन 18 कॉस 72 की वैल्यू है उसी का कॉन्जुगेट होता है कॉस 36 साइन 54। ध्यान रखना, अभी इस पर बेस्ड क्वेश्चन भी आएगा आगे। क्या आएगा इस पर बेस्ड क्वेश्चन। साइन 18 कॉस 72 याद हो गया, root five minus one upon four. Sine 18 का डबल 36 लेकिन कॉस में, क्या कहा, 18 का डबल 36 लेकिन कॉस में, सो कॉस 36 या साइन 54, root five plus one upon four, बीच के दो बच गए, कॉस 18 या साइन 72, under root ten plus two root five upon four, 18 का डबल 36 लेकिन साइन में, तो साइन 36 कॉस 54, under root ten minus two root five upon four, ये याद होना चाहिए, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट, ये वाले फॉर्मूले भी सबको याद होंगे, sum and difference. Sine C plus sine D कितना होता है, two sine C plus D by two cos C minus D by two, ठीक है। And sine C minus sine D two cos C plus D by two, अब की बार कॉस पहले आ गया, sine C minus D by two. अगर cos C plus cos D तो दोनों टर्म्स कॉस में रहनी है, two cos C plus D by two and cos C minus D by two. और जो मुद्दे की बात ध्यान रखनी होती है, cos C minus cos D के अंदर क्या ये लास्ट वाली टर्म, अभी तक सब में देखो सी माइनस डी हो रहा था, लेकिन यहां पे उल्टा हो रहा है डी माइनस सी, तो ये ध्यान रखने वाली बात है जिस पर हम आपके साथ आर पी लिख देते हैं, रिमेंबर पॉइंट याद रहना चाहिए कि जब भी cos C minus cos D होगा दोनों टर्मोलॉजी साइन में आएंगी और साइन सी माइनस डी नहीं होगा, कितना होगा, sine D minus C, sine D minus C, ठीक है। देन आते हैं इसके अंदर टू थीटा के फॉर्मूले।
सबको पता है, एक बार रिकॉल करते हैं बोल के कि sine two theta two sine theta cos theta या फिर two tan theta upon one plus tan square theta, cos two theta cos square theta minus sine square theta, या जब आइडेंटिटी लगा दें two cos square theta minus one या फिर one minus two sine square theta, one minus tan square theta upon one plus tan square theta भी होता है। एंड टेन टू थीटा डिवाइड कर दीजिए टू टेन थीटा अपॉन में one minus tan square theta. ठीक है बच्चे, सिर्फ फॉर्मूले हैं इसलिए बढ़ा रहे हैं थोड़ा। And these are the short tricks, ये आपकी शॉर्ट ट्रिक्स हैं जो किसी किताब में नहीं मिलने वाली आपको, ये आपकी शॉर्ट ट्रिक्स हैं जो किसी भी किताब में नहीं मिलेंगी। अगर कहीं पर tan theta plus cot theta लिखा है, सो क्या आप लोग टेन थीटा को साइन, क्या कहा, टेन थीटा को sine theta upon cos theta लिखेंगे, कॉट थीटा को cos theta upon sine theta लिखेंगे, एलसीएम लेंगे sine theta cos theta, so ऊपर cos square theta plus sine square theta one हो जाएगा, यही आपके पास आया है। टू से मल्टीप्लाई ऊपर नीचे साइन टू थीटा कितना बन गया, टू कॉसेक टू थीटा, पहली शॉर्ट ट्रिक जो बहुत ज्यादा समय बचाएगी एग्जाम में, और हो सकता है इस पर डायरेक्ट क्वेश्चन बन जाए। क्या कहा, इस पर डायरेक्ट भी बन सकता है क्वेश्चन, ठीक है। इसी तरह से इसमें दूसरी ट्रिक आती है आपके पास कि अगर बीच में माइनस हो जाए तो cot theta minus tan theta, sine cos में तोड़ लीजिए, ऊपर cos square theta minus sine square theta cos two theta, नीचे साइन कॉस टू से मल्टीप्लाई टू से divide, so two cot two theta, और इस पर क्वेश्चन बनेंगे। मैं बार बार कह रही हूं, या तो बातों का यकीन कर लो या पहले ठोकर खा के गिर जाना फिर काम कर लेना, ठीक है। आदित्य कुमार लिख रहा है फास्ट रफ्तार उड़ान रफ, Rafale Tejas MiG 21 crash in last moment. बेटा आदित्य कुमार शुक्र कर इसमें मैं पढ़ा तो रही हूँ, तू बैठ के पढ़ नहीं पा रहा घर में, तुम्हारे यहाँ कम से कम लाइट तो आ रही होगी, तो आप इस समय मत देखो, अगर मेरे यहाँ भी लाइट आ रही होती मुझे प्रॉब्लम नहीं होती, कितनी भी देर पढ़वा लो। मेन प्रॉब्लम है गर्मी में बोलना, फैन भी नहीं चल रहा है यहाँ पर, ठीक है।
पिछले डेढ़ घंटे से।
हाँ, पिछले डेढ़ घंटे से, और ना यकीन हो तुम्हें चाहिए सबूत तो वो भी मिल जाएंगे, बस उसके लिए कैमरा हटाना पड़ेगा मुझे स्क्रीन से। यहां पर देखो sine four theta cos four theta, इसकी value one minus one upon two sine square theta. Again short trick है, कैसे है ये शॉर्ट ट्रिक देखो जरा कि मैम इसमें ना साइन स्क्वायर थीटा का whole square plus cos square theta का होल स्क्वायर प्लस में two sine square theta cos square theta minus में two sine square theta cos square theta. So ma'am ये तीन टर्म्स तो होल स्क्वायर बना लेंगे, बिल्कुल बना लिया, और जो बचा उसमें मैम टू से मल्टीप्लाई टू से डिवाइड कर दीजिए, one upon two sine square two theta हो जाएगा। यस और नो?
हर्ष पूछ रहा है what is the value of sine 18 and cos 36। अभी तो बताया, अभी तो बताया, अभी तो बताया था बच्चे। अब जो ये शॉर्ट ट्रिक बताई है इन पर कुछ क्वेश्चन आपसे पूछ लेते हैं फटाफट से, देखते हैं कितने लोग मुझे रिकॉल कर पा रहे हैं। Sine to the power four pi by eight plus cos to the power four pi by eight, बताओ जल्दी से इसका आंसर क्या दोगे? ऑप्शन नहीं दे रहे, अब तुम्हारी कैलकुलेशन देखनी है कितना रिकॉल कर पा रहे हो। फटाफट से क्या आंसर दोगे? यार ऐसे बच्चों का क्या होगा जो कह रहे हैं कितना स्लाइड बचा है, एक बार दिखा दो सभी स्लाइड। हाँ।
फोटो ले ले।
बोलो जल्दी कितना आंसर आ रहा है इसका। क्वेश्चन ही यही है समझो। अरे मैम शॉर्ट ट्रिक लगा देंगे, थीटा थीटा सेम है, अभी तो आपने बताया one minus one upon two sine square angle का डबल कर देंगे मैम, यही तो फायदा था ट्रिक का। So one minus one upon two square चल रहा है, साइन 45 वन बाय रूट टू होता है, सो वन माइनस वन बाय फोर कितना आंसर आ गया, थ्री बाय फोर। कितना आंसर आ गया बच्चे, थ्री बाय फोर। शाबाश, बहुत सारे बच्चे देने लगे। कहीं पर आपके पास क्वेश्चन निकल कर आया कॉट 20 डिग्री माइनस में कॉट 70 डिग्री, बोल दो इसका आंसर क्या दोगे सिंप्लीफाई करके फटाफट से बोलिए। कहीं पर अगर कॉट 20 डिग्री माइनस कॉट 70 डिग्री आया सो क्या देंगे इसका आंसर? मैम इसमें भी हम समय नहीं लगाएंगे, हम तुरंत करेंगे। ये तो कॉट 20 डिग्री रहेगा ही रहेगा, इसको 90 डिग्री माइनस 20 डिग्री बोलेंगे, टेन ट्वेंटी डिग्री हो जाएगा। सो मैम ये अभी शॉर्ट ट्रिक पढ़ाई है, टू कॉट टू थीटा हो जाएगा, यानी इसकी वैल्यू टू कॉट फोर्टी डिग्री लिख देंगे आंसर। और अगर ऑप्शन में ये नहीं दिया तो इसकी जगह टू टेन फिफ्टी डिग्री भी लिख सकते हैं हम लोग, क्योंकि 90 माइनस लिखेंगे। यस और नो? वेरी गुड, कुछ बच्चे तो बढ़िया चल रहे हैं, सीधे सीधे आंसर दे रहे हैं जल्दी जल्दी। वेरी गुड वेरी गुड। चलो आगे बढ़े फिर। आगे बढ़ने में और फॉर्मूले देखो कितने फॉर्मूले, और यही सिलेक्शन और रिजेक्शन है। जिसको जितने ज्यादा ये लॉजिक्स पता होंगे ना उसके लिए ट्रिग्नोमेट्री उतनी जल्दी निपटेगी। अगर ये लिखा आ रहा है कहीं पर under root one minus cos theta upon में टू, सो क्या आप अभी जो डबल वाले फॉर्मूले पढ़े one minus two sine square theta upon two लिख सकते हैं? वन से वन कैंसिल हो गया, माइनस माइनस प्लस टू से two cancel, sine theta by two, और अंडर रूट है तो इसलिए प्लस माइनस, तो फॉर्मूला बन गया। कहीं भी साइन थीटा बाई टू की जरूरत है तो क्या कहेंगे, under root one minus cos theta upon two, sine में माइनस आएगा, कॉस थीटा बाई टू है so under root one plus cos theta by two, tan है तो माइनस और कॉस। ये तो बच्चा डिफरेंशिएशन में भी, इंटीग्रेशन में भी और वेक्टर्स में भी यूज होते हैं।
अगर आप लोग सारा सिलेबस निपटा चुके हो सो ये वाले फॉर्मूले डिफरेंशिएशन, इंटीग्रेशन और वेक्टर सब जगह यूज होते हैं ये, ठीक है, ठीक है। चलें आगे, बिल्कुल बिल्कुल अब आएंगे क्वेश्चंस पे, एक दो स्लाइड्स रह रही हैं बस, फिर क्वेश्चन पे ही आ रहे हैं। ये वाला अभी मैंने आपको बताया ही था, देखो वन माइनस कॉस थीटा कहो या sine theta upon one plus cos theta, एक ही बात है, सबसे पहली आइडेंटिटी। लेकिन इसी में ये केस और जुड़ गया कि जो ऊपर वन माइनस कॉस थीटा है इसको two sine square theta by two लिखेंगे, और जो नीचे साइन थीटा है उसको two sine theta by two cos theta by two लिखेंगे। टू से टू कैंसिल, इससे ये कैंसिल हो गया, सो कितना आ जाएगा टेन थीटा बाई टू, यही लिखा है बीच में, डायरेक्टली याद करेंगे फायदा रहेगा। क्या कि one minus cos theta upon sine theta कितना होता है टेन थीटा बाई टू, लेकिन अगर ऊपर प्लस है तो कितना होगा बच्चे cot theta by two, cot theta by two, ठीक है। अब एक लड़के ने यहाँ क्वेश्चन पूछा है मेरे से कि मैम आपने ना cos four theta plus sine four theta का तो फॉर्मूला बता दिया one minus one upon two sine square two theta, लेकिन अगर sine to the power four theta minus आया तो इसका नहीं बताया, इसका भी मुझे बताना पड़ेगा। क्या इसको directly a square plus b square और a square minus b square लिख सकते हो? Sine square theta cos square theta one और ये हो गया माइनस कॉस टू थीटा। इसमें तो कोई शॉर्ट ट्रिक लगनी ही नहीं है बच्चे, ये तो डायरेक्टली फॉर्मूला चल रहा है। पवन सिंह बोल जल्दी से, पवन सिंह क्लियर है? जल्दी बोल पवन सिंह, इतना क्लियर है? यस और नो? तो चलिएगा कुछ क्वेश्चंस पे आ जाते हैं आपके साथ। कुछ नहीं है, एब्सोल्युटली फाइन, लूंगी अभी क्लास। बताइए भाई कितना है आंसर, बोलो जल्दी से कितना है आंसर।
फाइनली अच्छी
क्या
आठ का हो गया। इसमें मैं कुछ नहीं
ये चलता रहता, मुझे भी दिक्कत नहीं होती।
वेट वही कर रहा हूँ कि ढाई बजे तक उन्होंने बोला है लाइट आ जाए तो।
देखो जरा मैम, जो ये 150 है इसको आप लिख दीजिए 180 degree minus 30 degree. So sine 30 one by two minus 300 को 360 डिग्री माइनस 60 डिग्री, कॉस 60 हो जाएगा फोर्थ क्वाड्रेंट में, कॉस 60 कितना हो जाता है वन बाई टू, प्लस में ये होगा मैम 270 degree minus 45 degree, fourth quadrant sorry third, third quadrant में पॉजिटिव और वन वैल्यू आएगी। अपॉन में आते हैं मैम 180 माइनस 45 नेगेटिव होगा माइनस वन, ये पॉजिटिव ही रहेगा root three by two. So calculation आप लोग कर सकते हैं, देखिएगा कितना आंसर आ रहा है। अब नहीं हो पा रहा मेरे से बच्चे, एक काम करती हूं मैं, एक्सट्रीमली सॉरी एक्सेप्टेड, बिना लाइट के मेरे लिए संभव नहीं हो पा रहा है इस समय पर ले पाना, सही बता रही हूँ क्योंकि मुझे नहीं पता आप क्या करेंगे। तांडव में कंसेप्ट कवर नहीं होंगे, ओनली फॉर क्वेश्चन राइट। बेटा जो सुबह चल रहा है वो मॉक टेस्ट का है, ये जो चल रहा है ये थ्योरी के साथ है। मैंने यहाँ पर जो आपको कवर करवाया है वो बता देती हूँ कहाँ तक कवर करवा दिया है, इसी के आगे कंटिन्यू करूंगी मैं, बेफिक्र रहो। टोटल जो स्लाइड्स मेरे पास थी वो आपकी लगभग लगभग 180 स्लाइड्स थी और हम पहुंचे हैं अभी लगभग अपनी 80 स्लाइड्स में, ठीक है ठीक है। तो मैं आज ही कराऊंगी, ये कमिट कर रही हूँ, भले ही मैं शाम 5 बजे वाला सेशन इसी का कंटिन्यू करूं, लेकिन आज ही कराऊंगी इसको, ठीक है। सो बताइए, रात में भी कराएंगे, बिल्कुल सही बात है, अनअकैडमी का सेशन तो अलग है ही है इसका, बिल्कुल शाम में कराएंगे। अभी इतना ही रख रहे हैं, स्ट्रीमिंग बना के अभी छोड़ देंगे, ठीक है। शाम में जरूर आ जाइएगा, उस समय क्लास को करेंगे। And thank you for your support. Literally बहुत ज्यादा गर्मी हो रही है यहाँ, फैन भी नहीं चला रखे क्योंकि इन्वर्टर बैठ जाएंगे, नहीं तो मैं ऐसी न्यू क्लास छोड़ दूंगी। मैं क्लास कंटिन्यू कराती हूँ क्योंकि कुछ लोगों को लग रहा होगा बस हो गया, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। कहते हैं ना, क्या कब्र का हाल मुर्दा ही जानता है, वो क्या जाने जो चेयर पे बैठे हैं, ठीक है।
मैं भी हूँ मैम गर्मी में तो होते ही।
<laughs> सर सोच रहे हैं मैं उन्हें कह रही हूँ, ऐसा नहीं है, सर को नहीं बोल रही हूँ, सभी के लिए बोल रही हूँ। पीडीएफ भी इसकी सेंड कर दूंगी शाम की क्लास जब हो जाएगी, ठीक है जी। तो शाम 5 बजे मिलेगा, इसी पूरे जोश में करेंगे, अभी इतना ही रख रहे हैं। जय हिंद and thank you for so much support.